हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे युक्ति पब्लिकेशन बुक से विश्व के भूगोल की। दोस्तों, ये बुक है युक्ति सार संग्रह, जिसमें सभी सब्जेक्ट यानी कि सामान्य ज्ञान के सभी विषयों के 25,000 प्लस वन लाइनर प्रश्नों को दिया गया है। और इससे पहले हमने भारत के भूगोल को भी इस बुक के द्वारा कवर किया है। और आज हम बात करेंगे विश्व भूगोल से बनने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की। ये वीडियो आपके सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, चाहे वे रेलवे के एग्जाम हो, SSC के एग्जाम हो या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम। दोस्तों, जहां विश्व भूगोल एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है, वहां आपके लिए ये बुक यानी कि युक्ति पब्लिकेशन का सार संग्रह इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। विश्व का भूगोल विशेष कथन। भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा, भूगोल का जनक कहते हैं दोस्तों हिकेटियस को। किसको? हिकेटियस को। भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित करने का श्रेय किस विद्वान को दिया जाता है? तो ये दिया जाता है इरेटोस्थनीज को। किसे? इरेटोस्थनीज को। भूगोल के लिए जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो ये किया था इरेटोस्थनीज ने। भूगोल भूतल का अध्ययन किसे कहा जाता है? तो ये होता है कांट ने। ठीक है, भूगोल भूतल का अध्ययन है किसने कहा था? तो ये कहा था कांट ने। भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन था? तो इनका नाम है एच एच बेरोज। गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता कौन है? तो गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता है थेल्स। कौन है? थेल्स। क्षेत्रीय भूगोल का पिता किस भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? तो उनका नाम है कार्ल रिटर। क्या नाम है? Carl Ritter. मानव भूगोल का संस्थापक किसको कहा जाता है? तो मानव भूगोल का संस्थापक कहा जाता है कार्ल रिटर को। सौर मंडल। सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? तो सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड ग्रह कहलाते हैं। किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं? तो इसको उपग्रह कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्रहों के गति के नियम किसने प्रतिपादित किए थे? तो ये किए थे केपलर ने।
आकार के अनुसार सौरमंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए अवरोही क्रम है इनका, पहले आएगा बृहस्पति, इसके बाद शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं लास्ट में बुध। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते ग्रह का वेग होता है, तो देखिए याद रखिएगा वेग अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होते हैं ये, ठीक है, सूर्य के समीप होते हैं। अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? क्वेश्चन है अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? तो तारामंडल की संख्या है अठासी। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा क्या कहलाता है? तो ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है अभिनव तारा को विस्फोटी तारा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो सौर प्रणाली की खोज की थी कॉपरनिकस ने। नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है? तो ये दिखाई देता है 21 जून को। एक ग्रह की अपने अक्ष में सूर्य से अधिकतम दूरी को क्या कहा जाता है? तो इसको बोला जाता है अपसौर। क्या कहते हैं? अपसौर। एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से न्यूनतम दूरी को क्या कहा जाता है? तो इसको बोला जाता है उपसौर। किनके बीच की औसत दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है? देखिए खगोलीय एकक कहा जाता है पृथ्वी और सूर्य के बीच की औसत दूरी को। मध्य सॉरी मध्य रात्रि सूर्य का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है मध्यरात्रि का सूर्य किस क्षेत्र में दिखाई देता है? तो ये दिखाई देता है आर्कटिक क्षेत्र में। सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। तो हाइड्रोजन का प्रतिशत है इकहत्तर प्रतिशत, कितना? Seventy one. क्वेश्चन है सूर्य क्या है? तो याद रखिएगा सूर्य एक तारा है। सौर पृष्ठ यानी कि सूर्य के पृष्ठ का लगभग कितना तापमान होता है? तो ये होता है 6000 डिग्री सी। सूर्य के सबसे दूर ग्रह कौन सा है? तो इसका नाम है वरुण। सूर्य प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है? तो सही आंसर है 8.3 मिनट। कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है बुध ग्रह। कौन सा ग्रह सूर्य की परिक्रमा 88 दिनों में पूरी करता है? तो राइट आंसर है बुध ग्रह। दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं हैं, तो राइट आंसर रहेगा बुध एवं शुक्र, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? तो ये है आपका बुध। कितने दिन लेता है? अट्ठासी दिन लेता है। सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह है, तो ये है आपका बुध। सौरमंडल का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? तो ये है आपका वीनस यानी कि शुक्र, इसीलिए इसको पृथ्वी की बहन कहते हैं। किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? तो शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है। किस ग्रह को शाम का तारा यानी कि इवनिंग स्टार कहा गया है? राइट आंसर है शुक्र। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? राइट आंसर रहेगा शुक्र।
सूर्य तथा पृथ्वी के निकटतम ग्रह क्रमशः कौन से हैं? तो देखिए, सूर्य के निकटतम है शुक्र और पृथ्वी के निकटतम है बुध। यूरोपवासी किस ग्रह की पूजा देवी के रूप में करते हैं? तो ये है शुक्र ग्रह। सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर है शुक्र। पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह कौन सा है? तो आंसर है शुक्र ग्रह। किस ग्रह को सुबह का तारा कहा जाता है? तो देखिए, सुबह का तारा कहा जाता है शुक्र ग्रह को। ग्रह में किसे सौंदर्य का देवता कहा जाता है? तो सौंदर्य का देवता कहा गया है शुक्र ग्रह को। सुपरनोवा क्या है? तो सुपरनोवा एक विस्फोटी तारा है, ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की? आंसर है रॉबर्ट पियरी ने। दक्षिणी ध्रुव की खोज किसने की? तो राइट आंसर आएगा एमंड सेन ने। पृथ्वी के सबसे निकटतम खगोलीय पिंड कौन सा है? तो यह है चंद्रमा। पृथ्वी की आकृति सर्वोत्तम ढंग से किस सबसे स्पष्ट की जा सकती है? तो देखिए, लधवच्छ गुलाब से। पृथ्वी के परिता अपनी कक्ष में लगभग किस गति से चक्कर लगाती है? पृथ्वी सूर्य के परिता अपनी कक्ष में, कक्षा में लगभग किस गति से चक्कर लगाती है? तो एक डिग्री प्रतिदिन। पृथ्वी के भ्रमण की गति है, तो यह है पृथ्वी के भ्रमण की गति है 27 किलोमीटर प्रति मिनट। भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास लगभग कितना है? तो भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास लगभग है 12,800 किलोमीटर। पृथ्वी की उपसौर स्थिति किस महीने में होती है? आंसर है जनवरी में। तारे पूरब से पश्चिम में किस कारण से ज़्यादा दिखाई देते हैं? तो आंसर है पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की को घूम रही है। किसे ब्लू प्लेनेट कहा जाता है, यानी कि नीला ग्रह? तो राइट आंसर है पृथ्वी को। पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर कब होती है? तो ये होती है चार जुलाई को, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कब होती है? चार जुलाई को। दिन व रात होने का कारण क्या है? तो पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, ये दिन और रात होने का कारण है। सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? तो यह है एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन किलोमीटर। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन बन रहा है, वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं कहलाती है, तो इसको बोलते हैं चंद्रशेखर सीमा। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? तो इसको लगता है 25 करोड़ वर्ष। कितने? 25 करोड़ वर्ष। तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई क्या है? तो तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई है प्रकाश वर्ष। क्या है? प्रकाश वर्ष। निम्नलिखित ग्रहों को उनकी सूर्य से दूरी के बढ़ते क्रम में व्यवस्थापित कीजिए। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए, यानी कि पहले आएगा पृथ्वी, इसके बाद बृहस्पति, फिर है यूरेनस, फिर लास्ट में प्लूटो।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण कब होता है? सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सही आंसर है चंद्रमा जब सूर्य और पृथ्वी के बीच होता है। आप इसको ऐसे याद कर लीजिए, देखिए मैंने क्या कहा, सूर्य ग्रहण। देखिए सूर्य ग्रहण आप ऐसा मान लीजिए सूर्य कब निकलता है? सूर्य निकलता है दिन में। सबसे अच्छा तरीका बता रहा हूँ, सूर्य निकलता है दिन में, ठीक है। तो सूर्य ग्रहण दिन में, और दिन में क्या होता है? पीसीएस का पेपर, ऐसे याद कर लीजिए, पीसीएस का पेपर दिन में। तो देखिए चंद्रमा बीच में आ गया पृथ्वी और सूर्य के, ठीक है, चंद्रमा बीच में आ गया पृथ्वी व सूर्य के, ठीक है। फिर से देखिए, फिर से बताता हूँ, पीसीएस का पेपर हुआ, ठीक है, पीसीएस का एग्जाम हुआ मतलब सूर्य ग्रहण, ठीक है। सूर्य ग्रहण कब होगा? दिन में, मान लीजिए दिन में होगा, ठीक है, और पीसीएस का पेपर भी दिन में होगा। तो देखिए पृथ्वी और सूर्य के बीच में कौन आ गया? चंद्रमा, पीसीएस, ऐसे याद कर लीजिए, आपको जल्दी याद हो जाएगा। अब दूसरा क्या बचा? दूसरा पता चंद्र ग्रहण, तो इसको ऐसे याद कर लीजिए, दूसरा वाला कैसे? सीपीएस, एक था पीसीएस, इसको सीपीएस याद कर, याद कर लीजिए, हमेशा आपके दिमाग में बना रहेगा। आगे बढ़ते हैं, सौर सॉरी सूर्य का प्रभाव मंडल प्रकाश के अपवर्तन से उत्पन्न होता है, तो सही आंसर है केवल अमावस्या के दिन। कब? केवल अमावस्या के दिन। ग्रह जिसका कोई उपग्रह नहीं है, राइट आंसर है बुध, ठीक है। ग्रह जिसका कोई उपग्रह नहीं है तो वो कौन सा है? बुध। पृथ्वी तक पहुंचने के लिए सूर्य से चला प्रकाश समय लेता है लगभग, तो देखिए लगभग लेता है आठ मिनट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति। कौन है? बृहस्पति। ब्लू मून परिघटना कब होती है? ब्लू मून परिघटना कब होती है? तो ये होती है उपरोक्त में से किसी में भी नहीं, ठीक है। आगे देखेंगे ब्लू मून परिघटना कब होती है, देखिए अभी बताएगा ये। पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, तो ये घूमती है तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड में पूरी, ठीक है। पृथ्वी पर दिन और रात की अवधि समान होती है, तो पृथ्वी पर दिन और रात की अवधि समान होती है भूमध्य रेखा पर। इक्वा इक्वानॉक्स का तात्पर्य है वह तिथि जब जब दिन और रात समान अवधि के होते हैं, ठीक है। दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? तो ये होता है 22 दिसंबर को। पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या है एक। 21 जून को दिन का प्रकाश उत्तरी ध्रुव पर दिखाई देता है, तो ये दिखा दिखता है 12 घंटे। यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? तो ये किया है दोस्तों निष्कासन प्रतिपादन कॉपरनिकस ने। आसमान का रंग कैसा होता है? तो देखिए काला, ठीक है, आसमान का रंग कैसा होता है? काला। पृथ्वी की परिधि कितनी है? तो पृथ्वी की परिधि है चालीस हजार पिचहत्तर किलोमीटर। किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है? तो यह है सात जून। और किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है? देखिए उत्तरी गोलार्ध की बात कर रहा है तो सबसे छोटा दिन होता है बाईस दिसंबर को।
ध्रुवों पर दिन की अवधि होती है तो ये होती है छह माह। कितनी? छह माह। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास से कितना कम है? या फिर आपको एग्जाम में अंतर भी पूछ लेगा, कभी-कभी कहता है अंतर बताइए इनका, तो यह है तैंतालीस किलोमीटर। पृथ्वी का विषुवतीय व्यास लगभग कितना है? तो यह है बारह हज़ार सात सौ पचास किलोमीटर। पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है घूर्णन। क्या कहते हैं? घूर्णन। पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति होती है, तो पृथ्वी अपनी कक्षा में पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी किस के दौरान होती है? तो ये होती है अपसौर के दौरान। ऋतुएं होती हैं तो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिक्रमण के कारण ऋतुएं होती हैं। किसने पहली बार कहा कि पृथ्वी गोल है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उनका नाम है अरिस्टोटल। ठीक है, अरिस्टोटल। पृथ्वी की धुरी है, तो पृथ्वी की धुरी है झुकी हुई। कैसी है? झुकी हुई है। पृथ्वी के अलावा अन्य किसमें जीवन की संभावना है क्योंकि वहां का पर्यावरण जीवन के लिए बहुत अनुकूल है? तो यह है मंगल ग्रह। ठीक है, मंगल ग्रह। किस ग्रह के दिन का मान और उसके अक्ष का झुकाव लगभग पृथ्वी के दिन के मान और झुकाव के तुल्य है? तो राइट आंसर है मंगल ग्रह। कौन है ये? आपका मंगल ग्रह। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति। सूर्य के गिर्द परिक्रमा में कौन सा ग्रह अधिकतम समय लेता है? तो सबसे अधिकतम समय लेता है बृहस्पति। ग्रहों में किसके चारों ओर वलय हैं? तो वलयों वाला ग्रह है शनि। नासा के किससे संबंधित मिशन का नाम जूनो है? तो ये बृहस्पति ग्रह से संबंधित मिशन का नाम जूनो है। बृहस्पति का द्रव्यमान लगभग है, तो यह है सूर्य के द्रव्यमान का एक हजारवां भाग। आकाश का सबसे चमकदार तारा कौन सा है? तो आकाश का सबसे चमकता तारा है सीरियस। हेली धूमकेतु का आवर्तकाल यानी कि समय कितना होता है? तो ये छिहत्तर वर्ष के बाद दिखाई देता है, ध्यान रखिएगा। पश्चिम की ओर भ्रमण करने वाला ग्रह कौन सा है? तो पश्चिम की ओर भ्रमण करने वाला ग्रह इंपॉर्टेंट है, यह है अरुण। सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? बुध। और सबसे बड़ा कौन सा था? बृहस्पति। सौरमंडल का बाह्यतम ग्रह, बाह्यतम ग्रह कौन सा है? तो यह है नेपच्यून। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर है? तो ये चंद्रमा पर है। कहाँ पर? चंद्रमा पर। सूर्य ग्रहण कब होता है? तो देखिए चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के मध्य आ जाता है और सूर्य पूरी तरह से स्पष्ट नहीं दिखाई देता, तब होता है सूर्य ग्रहण। एक कैलेंडर वर्ष में अधिक से अधिक कितने ग्रहण हो सकते हैं? तो देखिए एक कैलेंडर वर्ष में अधिक से अधिक सात ग्रहण हो सकते हैं। डायमंड रिंग की घटना होती है तो ये सूर्य ग्रहण के दिन होती है। ठीक है, डायमंड रिंग की घटना कब होती? सूर्य ग्रहण के समय। चंद्र ग्रहण कब होता है? तो चंद्र ग्रहण सूर्य एवं चंद्रमा की जब के बीच जब पृथ्वी आ जाती है तब होता है चंद्र ग्रहण। चंद्र ग्रहण घटित होता है तो पूर्णिमा के दिन होता है। कब होता है? पूर्णिमा के दिन।
सूर्य और पृथ्वी के बीच औसत दूरी लगभग कितनी है? तो यह है 150 गुणे दस की घात छः किलोमीटर। कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्र हैं? तो यह है शनि के। सूर्य के बाह्यतम परत को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको कोरोना, कोरोना या फिर किरीट कहा जाता है। यदि पृथ्वी का अक्ष इसकी कक्षा के समतल के अनुलंब होता है तो क्या एक घटित नहीं हुआ होता? तो याद रखिएगा उत्तरी ध्रुव हमेशा अंधेरे में रहेगा, ठीक है। स्थल मंडल, पृथ्वी की आंतरिक संरचना। पृथ्वी के धरातल से केंद्र की ओर, धरातल से केंद्र की ओर निम्नलिखित का सही क्रम क्या है? तो देखिए सबसे पहले आता है दोस्तों शियाल, इसके बाद सीमा, फिर निफे, ठीक है। पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत के लिए सर्वप्रथम सियाल शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो ये किया था सुएस ने। पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ कौन सा है? तो पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ है निकेल। स्थल मंडल का तात्पर्य है, तो स्थल मंडल का तात्पर्य है पृथ्वी की बाह्य पपड़ी से, ठीक है, बाहरी परत कह लीजिए या पपड़ी कह लीजिए। अक्षांश भूपृष्ठ पर भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण एक बिंदु की कोणीय दूरी है जो, तो याद रखिएगा ध्रुवों से मापी जाती है। स्थल मंडल की मोटाई भूकंप तरंगों के आधार पर कितनी मापी गई है? तो ये मापी गई है 100 किलोमीटर। किस परत को बेरीस्फीयर कहा जाता है? तो पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत को। धरातल से भूगर्भ की ओर जाने पर गहराई के साथ तापक्रम वृद्धि की दर क्या है? तो यह है एक डिग्री प्रति 32 मीटर। पृथ्वी पर सबसे उच्चतम तापक्रम रिकॉर्ड किए जाते हैं, तो ये किए जाते हैं 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर। विश्व के महाद्वीप, विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? तो यह है 7। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर है एशिया। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो यह है ऑस्ट्रेलिया। सबसे बड़ा एशिया और छोटा ऑस्ट्रेलिया। किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से यूरोप को जाना जाता है। किस महाद्वीप को महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो यह है अंटार्कटिका। किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? तो एशिया महाद्वीप को कहा जाता है। किसको? एशिया। अब देखिए क्वेश्चन आया यहाँ पर, कौन सा महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है? तो देखिए क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है अफ्रीका, ठीक है, क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है अफ्रीका। देखिए ऑप्शन की बात कर रहा है, ये चार ऑप्शन आपको दिए यहाँ, ठीक है ना। चलिए, कौन सा महाद्वीप द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया। किस महाद्वीप को उसके काफी बड़े भाग में वर्षा की कमी, कम मात्रा की प्राप्ति के कारण प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है? अब देखिए बार बार हम पढ़ते हैं क्वेश्चन, प्यासी भूमि का देश, प्यासी भूमि का महाद्वीप, तो प्यासी भूमि का महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया। क्यों है? तो ये भी बताया गया है, वर्षा की कम मात्रा के कारण। किस महाद्वीप को विषमताओं का महाद्वीप कहा जाता है? तो ये है आपका एशिया। कौन सा महाद्वीप नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? तो नई दुनिया के नाम से जाना जाता है उत्तरी अमेरिका। किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है? तो मानव घर कहा गया है यूरोप महाद्वीप को, ठीक है। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ, आने की इनकी टोटल संभावना रहती है, ध्यान रखिए, अच्छे क्वेश्चन आ रही है। किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? तो यह है अंटार्कटिका महाद्वीप। कौन सा है? अंटार्कटिका महाद्वीप। किस महाद्वीप को अंधे महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? ये क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होता है, आंसर है अफ्रीका। किस महाद्वीप को विकास की अधिक संभावनाओं की विद्यमानता के कारण भविष्य का भंडार गृह कहा गया है? तो भविष्य का भंडार गृह कहा गया है एशिया महाद्वीप को। किस महाद्वीप का विस्तार उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी तथा पश्चिमी सभी गोलार्ध में है? तो देखिए चारों गोलार्धों में है कौन सा? अफ्रीका महाद्वीप। कौन सा महाद्वीप पूर्णतः हिमाच्छादित है? तो ये है अंटार्कटिका। कौन सा है? अंटार्कटिका। चलिए युक्ति ज्ञान की बात करते हैं। बल्ब जल रहा है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किस महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? तो पक्षियों का उपमहाद्वीप कहते हैं ऑस्ट्रेलिया को। कौन से दो महाद्वीप एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब प्रस्तुत करते हैं? तो यह है यूरोप, ऑस्ट्रेलिया। किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अंग्रेजी के एस अक्षर की आकृति या फिर संरचना है अंटार्कटिका की। किस महाद्वीप से होकर कर्क, विषुवत एवं मकर तीनों रेखा गुजरती हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर है अफ्रीका महाद्वीप से, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप। किस महाद्वीप में ज्वालामुखी ज्वालामुखी का सर्वथा अभाव पाया जाता है? तो यह है ऑस्ट्रेलिया। अभाव पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया। विश्व की सबसे लंबी दरार घाटी किस महाद्वीप में है? तो यह है अफ्रीका महाद्वीप में। उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? तो यह है माउंट मैंकले, ठीक है, माउंट मैंकले। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो इसका नाम है माउंट एंकागुआ।
अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर का नाम क्या है? तो यह है माउंट किलीमंजारो, ठीक है, माउंट किलीमंजारो। अंटार्कटिका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो इसका नाम है माउंट विंसन मासिफ। एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है तो यह है आपका माउंट एवरेस्ट। यूरोप महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सी है? तो इसका नाम है माउंट एल्ब्रुस। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है तो इसका नाम है माउंट कोस्किउस्को, ठीक है। सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप कौन सा है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप है अफ्रीका। कौन सा महाद्वीप पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है? तो पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया। कौन सा महाद्वीप मरुस्थल विहीन है? तो मरुस्थल विहीन कौन सा है? यूरोप है, ठीक है, ध्यान रखना। किस महाद्वीप में सरीसृप नहीं पाए जाते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सरीसृप नहीं पाए जाते हैं अंटार्कटिका महाद्वीप में। अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणतम बिंदु कौन है? तो अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणतम बिंदु है केप अगुलहास। विश्व में मैदानों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में है? तो यह है यूरोप महाद्वीप। किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप कहा गया है, कहते हैं? तो यह है अफ्रीका महाद्वीप। उष्ण कटिबंधीय परिस्थितियों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में पाया जाता है? आंसर है अफ्रीका। किस महाद्वीप में आंतरिक जलमार्गों का सर्वाधिक विकास हुआ है? राइट आंसर यूरोप में। कौन सा एक मलेशिया देश की प्रशासनिक राजधानी तथा संघीय प्रशासनिक प्रशासनिक केंद्र है? तो यह है पुत्राजाया। क्या नाम है इसका? पुत्राजाया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दक्षिण गंगोत्री स्थित है तो यह अंटार्कटिका में है। कहाँ? अंटार्कटिका में। किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? इंपॉर्टेंट है एटलस पर्वत, यह है अफ्रीका महाद्वीप में। ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक है तो यह अंटार्कटिका के ऊपर है, ठीक है। विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप कौन से हैं? दो सबसे छोटे, तो पहला ऑस्ट्रेलिया, दूसरा यूरोप। महाद्वीप कैसे अलग हुए? तो ये हुए विवर्तनिक क्रिया से। कैसे? विवर्तनिक क्रिया से। दुनिया का नवीनतम देश है तो यह है दक्षिण सूडान गणतंत्र। सन सिटी अवस्थित है तो सन सिटी अवस्थित है दक्षिण अफ्रीका में। क्षेत्रफल की दृष्टि से देशों का सही क्रम कौन सा है? तो देखिए पहले अर्जेंटीना, इसके बाद भारत, ऑस्ट्रेलिया, फिर ब्राजील। महासागरीय सतह का निर्माण किस प्रकार की चट्टान से हो, हुए हुआ है? तो ये हुआ है बेसाल्ट चट्टान से। गहराई में वृद्धि के अनुसार महाद्वीप भूपटल के विभिन्न परतों का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले शियाल, इसका सीमा, फिर निफे। पृथ्वी के कोर में किस तत्व की प्रधानता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पृथ्वी के कोर में लोहा और निकल की प्रधानता है।
स्थलमंडल में सम्मिलित हैं तो ऊपरी भूपटल, निचली भूपटल और मेंटल का ठोस ऊपरी भाग। मेंटल में किन तत्वों की प्रधानता है? तो मेंटल में होते हैं सिलिका और मैग्नीशियम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देशांतरीय दूरी एक घंटे के समांतराल के बराबर होती है तो ये होती है पंद्रह डिग्री के बराबर। पृथ्वी ग्रह की संरचना में प्रभार यानी कि मेंटल के नीचे क्रोड किससे बना है? तो ये लोहा का बना हुआ है। बलन क्रिया किसका परिणाम होता है? तो बलन क्रिया ये परिणाम है दोस्तों पर्वत निर्माणकारी बल का। अक्षांश व देशांतर रेखाएं एवं अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी को क्या कहलाती है? तो इसको बोलते हैं अक्षांश। कौन सा बृहत वृत्त का उदाहरण है यानी कि ग्रेट सर्कल का? तो यह है भूमध्य रेखा। Tropic of Cancer, Tropic of Cancer क्या है? तो यह है साढ़े तेईस उत्तरी अक्षांश को ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहा जाता है। ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? तो ये घटता है। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहां पर होगी? तो ये होगी विषुवत रेखा पर। कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? तो देखिए अक्षांशों की संख्या होती है 180 और देशांतर की होती है कुल संख्या 360। विषुवत रेखा के समानांतर कल्पित रेखाएं क्या कहलाती हैं? तो विषुवत रेखा के समानांतर कल्पित रेखाएं अक्षांश रेखा कहलाती हैं। साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण अक्षांश को क्या कहते हैं? तो इसको अंटार्कटिका वृत्त कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली वह काल्पनिक रेखा जो भूमध्य रेखा को समकोण पर प्रतिच्छेद करती है क्या कहलाती है? तो ये देशांतर कहलाती है। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी किस नाम से जानी जाती है? तो इसको बोलते हैं गोरे। क्या कहते हैं? गोरे। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। वह अक्षांश रेखा जिस पर सदैव दिन व रात की अवधि समान होती है, तो यह है आपका भूमध्य रेखा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितने समांतराल होता है? तो यह चार मिनट का समांतराल। पृथ्वी की, पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव व दक्षिण ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो देखिए उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को कहते हैं देशांतर रेखा। क्या कहते हैं? देशांतर रेखा। प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? तो ये गुजरती है ग्रीनविच से होकर। ग्रीनविच रेखा से क्या तात्पर्य है? अर्थात इसका मतलब है जीरो डिग्री देशांतर, ठीक है। पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम लेती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पृथ्वी एक घंटे में पंद्रह डिग्री देशांतर घूमती है। पृथ्वी पर दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य का अंतर पंद्रह डिग्री है, स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? तो ये होगा एक घंटा। कितना? एक घंटा। यदि दो स्थानों के बीच समय में अंतर दो घंटा बीस मिनट है तो देशांतर में अंतर होगा, तो ये होगा पैंतीस डिग्री।
अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो 180 डिग्री से। ग्रीनविच किस देश में है? तो ये यूके में है। कहाँ पर है? यूके में है। एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच कितना अंतर होता है? तो ये होता है चार मिनट का अंतर। दो स्थानों के देशांतरों में एक डिग्री का अंतर होने पर उनके समयों में कितना अंतर होगा? तो ये होगा पंद्रह मिनट का अंतर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया? आंसर है अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा की स्थिति किसके निकटतम है? तो यह है 180 डिग्री पूर्वी और पश्चिमी देशांतर के निकटतम है। ग्रीनविच से 180 डिग्री मध्याह्न काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? तो इसको बोला जाता है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। ठीक है, अब देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया, भारत का प्रमाणिक समय किस देशांतर से लिया गया है? तो भारत का प्रमाणिक समय लिया गया है साढ़े तिरासी पूर्वी देशांतर से। भारत का प्रमाणिक समय किस स्थान से निश्चित किया गया है, किया जाता है? तो ये इलाहाबाद से किया जाता है। ग्रीनविच माध्य समय यानी कि जीएमटी तथा भारतीय प्रमाण समय आईएसटी के बीच समयांतरण कितना है? तो ये है पाँच घंटा तीस मिनट का अंतर है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश देशांतर अवस्थित हैं, तो ये अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। प्रधान यामोत्तर ध्रुवीय वृत्त तथा विषुवत भूमध्य रेखा का प्रतिच्छेदन बिंदु अवस्थित है, तो ये अंध महासागर में है। कहाँ? अंध महासागर में। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन भी आया है, पहले इसको देखते हैं। यदि दो स्थानों की स्थिति में 90 डिग्री देशांतर का अंतर है तब दोनों स्थानों के बीच समांतराल होगा, तो ये होगा छः घंटे का। क्वेश्चन देखिए, किसी जगह का स्थानीय समय छः प्रातः है जबकि ग्रीनविच मीन टाइम तीन प्रातः है, उस जगह की देशांतर रेखा क्या होगी? तो ये होगी 45 डिग्री पूर्व। ठीक है, भूमध्य रेखा गुजरती है, क्वेश्चन है भूमध्य रेखा गुजरती है, तो ये गुजरती है केन्या से, ध्यान रखिए केन्या देश से। विषुव या इक्वानॉक्स वर्ष के दो काल जब दिन व रात होते हैं, दिन व रात बराबर होते हैं, तो ये है आपका 21 मार्च 23 सितंबर, ठीक की, ठीक है, 21 मार्च व 23 सितंबर को बराबर होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कौन सा है? तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है दोस्तों 22 दिसंबर को। कब होता है? 22 दिसंबर। किस स्थान पर प्रमाणिक समय, प्रमाणिक समय तथा स्थानीय समय में लगभग एक समान है? तो यह है नैनी, ये इलाहाबाद के पास पड़ता है नैनी। भारत के सर्वाधिक पूर्व एवं पश्चिम में स्थित स्थानों के स्थानीय समय में कितना अंतर है? तो यह है दो घंटे का अंतर। कितना अंतर है? दो घंटे का अंतर।
द्वीप, द्वीपों की सर्वाधिक संख्या किस महासागर में देखने को मिलती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है प्रशांत महासागर में। महासागरीय द्वीप नहीं है तो मालागासी, मालागासी महासागरीय द्वीप नहीं है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो द्वीप समूह की बात करें तो यह है इंडोनेशिया। कालीमंतन जिस द्वीप का अंग है वह है, तो वह है आपका बोर्नियो। हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप है बोर्नियो द्वीप। सेसिल्स इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, सेसिल्स द्वीप कहाँ स्थित है? तो ये हिंद महासागर में है। कहाँ पर? हिंद महासागर में। किस द्वीप को अग्नि द्वीप के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर है आइसलैंड। किस द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहते हैं? ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है। तो प्रशांत महासागर का चौराहा कहलाता है हवाई द्वीप। किस द्वीप का प्राचीन नाम सैंडविच द्वीप है? तो यह है हवाई द्वीप का प्राचीन नाम। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता किस द्वीप पर स्थित है? तो ये जावा पर स्थित है। जापान की राजधानी टोक्यो किस महाद्वीप, किस द्वीप पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये होन्शू द्वीप पर स्थित है। जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो होन्शू द्वीप ही है ये, ठीक है। जापान का सबसे छोटा द्वीप की बात करें तो सबसे छोटा द्वीप है शिकोकू। भारत का सबसे बड़ा द्वीप है तो यह है मध्य अंडमान। भारत का दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? तो ग्रेट निकोबार भारत का दक्षिणतम द्वीप है। कौन सा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है जावा द्वीप। जापान का नागासाकी नगर किस द्वीप पर स्थित है? तो यह है क्यूशू पर। कहां पर? क्यूशू पर। एशिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो एशिया का सबसे बड़ा द्वीप, द्वीप है बोर्नियो। भारत व श्रीलंका के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? तो इसका नाम है कच्चा तिबू द्वीप, ठीक है। यह भारत और श्रीलंका के मध्य विवाद का द्वीप है। भारत एवं बांग्लादेश के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? तो यह है न्यू मूर द्वीप, ठीक है। इसके भारत और बांग्लादेश के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? न्यू मूर द्वीप को लेकर। श्री हरिकोटा द्वीप स्थित है तो ये पुलिकट झील में है। कहां पर? पुलिकट झील में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, ध्यान रखिएगा ये। प्राकृतिक वनस्पति सदाबहार वर्षा वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं ब्राजील में। सदाबहार वन पाए जाते हैं तो विषुवत क्षेत्रों में। कहाँ पर? विषुवतीय क्षेत्रों में।
कहाँ विस्तृत आयनवर्तीय वन पाए जाते हैं? तो कांगो घाटी में पाए जाते हैं विस्तृत आयनवर्तीय वन। कौन विश्व का फेफड़ा के नाम से विख्यात है? तो विषुवतीय वर्षा वन को विश्व का फेफड़ा कहते हैं। विषुवत विषुवत रेखीय वन प्रदेशों में पेड़ों पर चढ़ी लताओं को क्या कहा जाता है? तो इन लताओं को कहा जाता है लियान। विषुवत रेखीय वनों को ब्राजील में किस नाम से जाना जाता है? तो ब्राजील में इनका नाम है सेलवास। क्या कहते हैं? सेलवास। विषुवतीय रेखा वर्षा वनों का सबसे बड़ा प्रदेश प्रदेश किस महाद्वीप में है? तो यह दक्षिण अमेरिका में। प्राकृतिक वनस्पति का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र कौन सा है? तो यह है पतझड़ वन। प्राणियों और पादपों की जातियों की अधिकतम विविधता मिलती है तो ये मिलती है उष्ण कटिबंधीय आर्द्र वनों में। सबसे अधिक टैगा वन किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो टैगा वन सबसे अधिक मिलते हैं साइबेरिया क्षेत्र में। सप्रूस, फर तथा चीड़ मुख्य रूप से पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं टैगा वन में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मलेरिया की दवा कुनेन किस वृक्ष से प्राप्त की जाती है? तो यह है सिनकोना का वृक्ष। विश्व के वन क्षेत्रों में से किस एक के फैलाव का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो यह है उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन। ठीक है, चलिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है, सवाना का सर्वाधिक विस्तार है, तो सवाना का सर्वाधिक विस्तार है दोस्तों अफ्रीका में। ठीक है, घास का मैदान है ये सवाना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा भी है, दक्षिण अमेरिका का चौड़ा वृक्ष रहित घास का मैदान सब मैदान पंपास कहलाता है। ठीक है, और सवाना भी घास का मैदान है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है? तो शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है सवाना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, शीतोष्ण की बात कर रहा है, शीतोष्ण घास का मैदान। सिनकोना के वृक्ष से वृक्ष किस वन में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं विषुवतीय वन में। किस वन को बोरियल वन के नाम से भी जाना जाता है? तो बोरियल वन के नाम से शंकुधारी वन को जाना जाता है। साइबेरिया क्षेत्र में समशीतोष्ण कोणधारी वन को किस नाम से जाना जाता है? तो ये इसको टैगा के नाम से जाना जाता है। शंकुधारी वन पाए जाते हैं, तो शंकुधारी वन शीत शीतोष्ण क्षेत्र में पाए जाते हैं। भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? तो भूमध्य रेखा के निकट उष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं। डेलवर्जिया जाति किससे संबंधित है? तो ये शीशम से संबंधित है। 2000 से 2005 की अवधि में वन क्षेत्र में सर्वाधिक ह्रास जहां देखा गया वह स्थान कौन सा है? तो यह है इंडोनेशिया। पृथ्वी को कितने समय कटिबंधों में बांटा जा सकता है? तो पृथ्वी को कितने समय कटिबंधों में बांटा जा सकता है? 24 यानी कि 24।
चट्टान, पृथ्वी के द्रव पदार्थों के घनीभूत हो जाने से बनी चट्टान को क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है आग्नेय चट्टान। आग्नेय सेल कहलाती है, तो आग्नेय सेल कहलाती है मौलिक सेल। निर्माण की दृष्टि से कौन सी चट्टान सर्वाधिक प्राचीन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो निर्माण की दृष्टि से सर्वाधिक प्राचीन चट्टान है आग्नेय चट्टान। ग्रेनाइट की गणना किस प्रकार की चट्टान में की जाती है? तो इसको अधिवितलीय या फिर प्लूटोनिक चट्टानों में इसकी गणना की जाती है। भूगर्भ में विशाल आकार की गुंबदाकार आग्नेय चट्टान को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको बोलते हैं बैथोलिथ। क्या बोलते हैं? बैथोलिथ। जानवरों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जानवरों, वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के अपसा अवशेष किस प्रकार की चट्टान में पाए जाते हैं? तो ये मिलते हैं अवसादी चट्टान में। धरातल के सर्वाधिक भाग पर किस चट्टान का का विस्तार है? तो धरातल में सर्वाधिक भाग पर अवसादी चट्टान का विस्तार है। कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? तो कोयला मिलता है परतजार परतदार चट्टान में, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। पेट्रोलियम यानी कि खनिज तेल किन चट्टानों में पाए जाते हैं? तो ये मिलते हैं प्राचीन संस्तरित में। बलुआ पत्थर परिवर्तित होता है तो ये होता है क्वार्ट्ज क्वार्ट्जाइट के द्वारा। चूना पत्थर का कायंतित रूप है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चूना पत्थर का कायंतित रूप है संगमरमर। क्या है? संगमरमर। बेसाल्ट के रूपांतरण के फलस्वरूप किस चट्टान का निर्माण होता है? तो यह है चट्टान आपकी एम्फीबोलाइट चट्टान। रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति किन चट्टान से होती है? इंपॉर्टेंट है, तो रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति आग्नेय तथा तलछटी चट्टान से होती है। अपक्षयण की कौन सी एक प्रक्रिया यांत्रिक और रासायनिक दोनों अपक्षय की है? तो यह है जल योजन। कौन सा मृत सेल है? क्वेश्चन है कौन सा मृत सेल है? तो आग्नेय मृत सेल है। भूकंप, पृथ्वी की आंतरिक संरचना का विश्वसनीय जानकारी प्राप्त करने का सबसे प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो ये आपका भूकंप विज्ञान। भूगर्भ में जिस स्थान पर भूकंप तरंगों की उत्पत्ति होती है उस स्थान को क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं भूकंप केंद्र। भूकंप मूल यानी कि फोकस का स्थान होता है, वह स्थान होता है जहां से भूकंप की उत्पत्ति होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अधि केंद्र यानी कि एपिसेंटर भूकंप का वह बिंदु है जो संबंधित है, तो भूकंप उद्गम केंद्र के ऊपर भूपृष्ठीय बिंदु होता है ये, ठीक है, क्या? अधिकेंद्र। धरातल के जिस स्थान पर सर्वप्रथम भू भूकंप का अनुभव किया जाता है क्या कहलाता है? तो इसको बोलते हैं भूकंप अधिकेंद्र। क्या बोलते हैं? भूकंप अधिकेंद्र। अंत सागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहते हैं? तो इसको सुनामी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? सुनामी।
भूकंप में धरातलीय तरंगें होती हैं, तो ये होती हैं एल तरंगें। कौन सी भूकंपीय तरंगें सर्वाधिक क्षति पहुंचाती हैं? तो ये पहुंचाती हैं दीर्घ पृष्ठीय तरंगें। सुनामी का मुख्य कारण क्या है? तो सुनामी का मुख्य कारण है भूकंप। विश्व के सर्वाधिक भूकंप किस पेटी में आते हैं? तो ये आते हैं परिप्रशांत महासागरीय पेटी में, लगभग तिरसठ परसेंट। सम भूकंप रेखा का आकार प्राय होता है, तो ये होता है अनियमित। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुनामी शब्द किस भाषा का शब्द है? तो ये जापानी शब्द है। किस देश में भूकंप से उत्पन्न विनाशकारी समुद्री तरंगों को सुनामी कहा जाता है? तो यह कहा जाता है जापान में। कहां पर? जापान में। तरल पदार्थों से ना गुजर सकने वाली भूकंप लहर कौन सी है? तो यह है एस। भूकंप मापा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो भूकंप को मापते हैं रिएक्टर पैमाने में। सिस्मोग्राफ किसके मापन के लिए काम में लाया जाता है? तो सिस्मोग्राफ के द्वारा भूकंप की तरंगों को मापा जाता है। भूकंप के अध्ययन को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूकंप के अध्ययन को सिस्मोलॉजी कहा जाता है। समान भूकंपीय तीव्रता अथवा समान बर्बादी वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? आंसर है समभूकंप रेखा। कौन सी अनुमेय प्राकृतिक आपदा है? तो ये भूकंप है। कौन सी है? भूकंप। कौन सा एक एशिया के पूर्वी सीमांत में होने वाले भूकंप का कारण बताता है? तो यह है एशियाई प्लेट के नीचे पैसिफिक प्लेट का अवगमन। भूकंप के समय किन तरंगों का उद्भव होता है? तो यह है पी एस एल तरंग। भूकंप आने का प्राकृतिक कारण क्या है? तो आंसर है ज्वालामुखी विस्फोट। भूकंप आने का मानवीय कारण क्या है? तो आंसर है खनन विस्फोट। संरचनात्मक या भ्रंशमूलक भूकंप किसे कहते हैं? तो ये विवर्तनिक भूकंप को कहा जाता है। प्राथमिक तरंगों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो प्राथमिक तरंगों को अनुदैर्ध्य तरंग के नाम से जाना जाता है। किस इटालियन वैज्ञानिक ने भूकंप मापक को विका, का विकास किया था? तो उसका नाम है मरकेली। ठीक है, मरकेली। सीई रेक्टर ने रेक्टर स्केल का विकास कब किया? तो सही आंसर है 1935 में। कब किया? 1935। ज्वालामुखी। डाइक क्या है? तो देखिए डाइक ज्वालामुखी निर्मित आंतरिक स्थलाकृति है। काल्डेरा संबंधित है, तो काल्डेरा संबंधित है ज्वालामुखी से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वह कौन सा द्वीप है जहां एक भी ज्वालामुखी नहीं है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया।
अग्निवलय किसे कहा जाता है? तो प्रशांत परिमेखला को अग्निवलय कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन ये भी। लेकोलिथ संबंधित है, तो लेकोलिथ ये ज्वालामुखी से संबंधित है। पेले अश्रु यानी कि पेल्स टीयर की उत्पत्ति कब होती है? तो ये होती है ज्वालामुखी उद्गार के समय। ज्वालामुखी से सबसे अधिक कौन सी गैस निकलती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ज्वालामुखी से सबसे अधिक गैस निकलती है जलवाष्प। क्या निकलती है? जलवाष्प। अब देखिए यहाँ पर युक्ति ज्ञान क्या कह रहा है भाई, इंपॉर्टेंट है। युक्ति ज्ञान कह रहा है ज्वालामुखी विस्फोट से निकलने वाली गैसों में जलवाष्प की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। इसके अतिरिक्त carbon dioxide, sulphur dioxide, hydrogen sulphide, hydrogen carbon monoxide, hydrogen chloride, hydrogen fluoride तथा हीलियम अन्य प्रमुख गैसें हैं। लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर निर्मित चट्टानों को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं प्लूटोनिक चट्टानें। ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेंस कहाँ स्थित है? ये अमेरिका में स्थित है। कहाँ पर? संयुक्त राज्य अमेरिका में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोना लोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है, तो ये हवाई का है। कहाँ का? हवाई का। संसार में सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है किलियाओ। ठीक है, किलायो, सॉरी किलायो, संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी। देखिए ऑप्शन के हिसाब से हम आंसर लगा रहे हैं, तो क्या है? किलायो। ज्वालामुखी में जलवाष्प के अलावा कौन सी मुख्य गैसें होती हैं? तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन। विश्व के अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं, तो ये नवीन मोड़दार पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं विश्व के अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी। प्रशांत महासागर के चारों तरफ स्थित ज्वालामुखी की पेटी को क्या कहा जाता है? तो इसको अग्नि श्रृंखला कहते हैं। लंबे समय तक शांत रहे रहने के पश्चात विस्फोट होने वाला ज्वालामुखी क्या कहलाता है? तो इसको बोलते हैं सुसुप्त ज्वालामुखी। क्या कहते हैं? सुसुप्त ज्वालामुखी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? तो ज्वालामुखी को कहते हैं। किसको? ज्वालामुखी को। किस ज्वालामुखी में अक्सर उद्गार होती रहती है? तो इसका नाम है जागृत ज्वालामुखी। क्रेटर तथा काल्डेरा स्थलाकृतियां किससे संबंधित हैं? तो ये ज्वालामुखी क्रिया से संबंधित हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? तो ये इक्वेडोर में है। ठीक है, कोटोपैक्सी कहाँ है? इक्वेडोर में। ज्वालामुखी की सक्रियता अधिक पाई जाती है, तो ये जापान में पाई जाती है। संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? किलायो। ज्वाला ज्वालाखंडसामी क्या होता है? तो तप्त सेल के टुकड़ों और लावा ये होते हैं। ठीक है, क्या? ज्वालाखंडसामी। पेले के बाल का संबंध किस प्रकार के ज्वालामुखी से है? तो ये हवाई तुल्य के। क्रेटर यानी कि ज्वालामुखी छिद्र मुख्यतः किस आकृति के होते हैं? तो ये होते हैं शंक्वाकार। कौन सी गैस ज्वालामुखी उद्भेदन के समय नहीं निकलती है? तो ऑक्सीजन नहीं निकलती है उद्भेदन के समय। ठीक है, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी, तो विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है कोटोपैक्सी, जो कि इक्वेडोर में है। पृथ्वी की सतह के नीचे द्रव्यभूति सेल कहलाता है, तो इसको मैग्मा कहते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है इक्वाडोर में। ठीक है, सक्रिय भी है ये और सबसे ऊंचा भी है। स्ट्रोम्बोली किस प्रकार का ज्वालामुखी है? तो यह है जागृत। ठीक है, जागृत। स्ट्रोम्बोली किस प्रकार का ज्वालामुखी है? जागृत। मृत ज्वालामुखी किलिमंजारो किस देश में स्थित है? तो यह है तंजानिया में। फ्यूजियामा किस देश का ज्वालामुखी पर्वत है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्यूजियामा यह है जापान देश का। किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? तो इस, इस तो बोला जाता है स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी को। किसे? स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी। फोसा मैग्ना है एक, तो ये एक ज्वालामुखी है। एयर बस ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? तो एयर बस ज्वालामुखी अंटार्कटिका महाद्वीप में है। माउंट एटना ज्वालामुखी किस द्वीप पर स्थित है? तो ये सिसिली द्वीप में है। विसुवियस ज्वालामुखी किस देश में है? तो विसुवियस ज्वालामुखी इटली में है। कहां पर? इटली में। मोना लोआ उदाहरण है, तो यह है प्रसुप्त ज्वालामुखी का। किसका? प्रसुप्त ज्वालामुखी का। मैदान, पर्वत एवं मैदान। स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर पर्वतों का विस्तार पाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर है 26 प्रतिशत। पर्वतों की उत्पत्ति से संबंधित रेडियो सक्रियता सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किया था जॉली ने। पर्वत निर्माणक भूसन्निति सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? राइट आंसर है कोबर ने। किसने? कोबर। विश्व के विशाल बलित पर्वतों की रचना आज से लगभग कितने मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी? तो ये हुई थी 30 वर्ष पूर्व। नवीनतम पर्वतमाला है, क्वेश्चन है नवीनतम पर्वतमाला है, तो यह है यूराल पर्वतमाला। हिमालय पर्वत किस के अंतर्गत आता है? तो नवीन बलित पर्वत के अंतर्गत आता है। एंडीज पर्वतमाला उदाहरण है, तो एंडीज पर्वतमाला उदाहरण है बलित पर्वत का। इंपॉर्टेंट है दोनों ही question. Rocky, Andes, Atlas, Alps, Himalaya आदि किस प्रकार के पर्वत हैं? तो ये है नवीन बलित है, नवीन बलित पर्वत। हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है टेथिस से। दक्षिण, दक्षिणी अल्पास पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में है। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। कौन सा पर्वत महाद्वीपीय जल विभाजक के रूप में जाना जाता है? तो इसको बोलते हैं रॉकीज। ठीक है, रॉकीज महाद्वीपीय जल विभाजक के रूप में जाना जाता है।
विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है आपका एंडीज। पर्वतों के उन प्राकृतिक अंतरालों को क्या कहा जाता है जो मार्ग बन जाते हैं? तो इनको बोलते हैं दर्रा। कौन सा सबसे ऊंचा पर्वत है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर है इसका माउंट एवरेस्ट। एंडीज पर्वतमाला की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो उसका नाम है एंकागुआ। अफ्रीका का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट किलीमंजारो स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किलीमंजारो ये तंजानिया में है, ठीक है, कहाँ? तंजानिया। उत्तर अमेरिका की सर्वोच्च पर्वत चोटी का नाम क्या है? तो इसका नाम है माउंट मैंकिले, ठीक है, माउंट मैंकिले। स्पेन और फ्रांस के मध्य कौन सा पर्वत सीमा बनाता है? तो ये इसका नाम है पीरेनीज, ठीक है, पीरेनीज, जो कि स्पेन फ्रांस के बीच सीमा बनाता है। यूरोप में आल्पस, उत्तरी में उत्तरी अमेरिका में रॉकी और दक्षिण अमेरिका में एंडीज किसके उदाहरण हैं? तो ये बलित पर्वत के उदाहरण हैं। माउंट एवरेस्ट किस देश में है? तो माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। कहाँ पर? नेपाल में। कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे बड़ी है? तो यह है एंडीज। स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर पठार का विस्तार पाया जाता है? तो यह है तैंतीस प्रतिशत, ठीक है, पठार कितना है? तैंतीस प्रतिशत। जो पठार चारों ओर से चारों ओर से पर्वतमालाओं से घिरे होते हैं क्या कहलाते हैं? इनको बुलाया जाता है अंतरा पर्वतीय पठार। विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पठार कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है तिब्बत का पठार। पोर्ट बार पठार किस देश में है? तो ध्यान रखिएगा पड़ोसी देश है आपका पाकिस्तान, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो ये पाकिस्तान में है पोर्ट बार पठार। लोयस पठार कहाँ है? तो लोयस पठार है चीन में। कहाँ पर? चीन में। तिब्बत का पठार कहाँ स्थित है? तो तिब्बत का पठार हिमालय पर्वत और क्यू क्यून लून के मध्य स्थित है। लोयस का पठार है तो ये पवनकृत है। कैसा? पवनकृत। किसे विश्व की छत कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पामीर के पठार को विश्व की छत कहा जाता है। रांची का पट पठार क्या है? तो ये एक उत्थित पेनीप्लेन है। स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदान का विस्तार है? तो मैदान का विस्तार है इकतालीस प्रतिशत। मैदान की गणना किस श्रेणी के स्थलों के रूप में की जाती है? आंसर है द्वितीय श्रेणी में। किसमें? द्वितीय श्रेणी में। किस स्थल रूप को सभ्यता का पालन कहा जाता है? तो सभ्यता का पालन कहा गया है मैदान को। ड्रेकेंसबर्ग पर्वत कहाँ है? तो ड्रेकेंसबर्ग पर्वत दक्षिण अफ्रीका में है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती है? तो ये पाई जाती है नवीन मोड़दार पर्वतों में। क्वेश्चन है, हिमालय का विस्तार आराकान योभा किस देश में स्थित है? तो ये म्यांमार में स्थित है, ठीक है।
ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत स्थित है। क्वेश्चन है ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत कहाँ है? तो आंसर है जर्मनी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। ड्राकेंसबर्ग पर्वत कहाँ है? तो ये दक्षिण अफ्रीका में है, अभी हमने पढ़ा भी था ड्राकेंस पर्वत। तिब्बत के पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? तो देखिए तिब्बत के पठार की औसत ऊंचाई है भाई पाँच किलोमीटर। अब सोचिए इसकी औसत ऊंचाई ही पाँच किलोमीटर है, ठीक है, तो कितना ऊंचा है ये, ठीक है। औसत ऊंचाई कितनी है तिब्बत के पठार की? पाँच किलोमीटर। मरुस्थल संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है, तो याद रखिएगा सहारा। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन है? सहारा। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है, तो ये है थार। गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो गोबी मरुस्थल ये मंगोलिया देश में है। नूबियन, नूबियन मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो नूबियन मरुस्थल दोस्तों ये सूडान में स्थित है। कहाँ? सूडान में। अलगेजीरा रेगिस्तान किस देश में स्थित है? सही आंसर है सूडान में। सोनोरान मरुस्थल किस देश में है? सोनोरान मरुस्थल किस देश में है? तो ये है मैक्सिको में। पेटागोनिया मरुस्थल किस देश में है? तो याद रखिएगा पेटागोनिया मरुस्थल अर्जेंटीना में है। सेचुरा मरुस्थल, सेचुरा मरुस्थल किस देश में है? तो सेचुरा मरुस्थल यह है आपका पेरू देश में। किस देश में है? पेरू देश में। तकला मकान मरुस्थल इंपॉर्टेंट है, तकला मकान मरुस्थल किस देश में है? तो ये पड़ता है चीन देश में। इंपॉर्टेंट रहता है कालाहारी मरुस्थल किस देश में स्थित है? राइट आंसर है बोत्सवाना में। विश्व के शीत मरुस्थल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा ये। सही आंसर है टुंड्रा। क्या आंसर है? टुंड्रा। महाद्वीपों के समानता किस भाग में मरुस्थलों की उपस्थिति पाई जाती है? तो ये पाई जाती है पश्चिमी। पृथ्वी के स्थल पर पृष्ठ का कितना भाग रेगिस्तान है? तो पृथ्वी के स्थल पृष्ठ पर पांचवा भाग रेगिस्तान का है। थार मरुस्थल किस देश में है? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, भारत में है ये, ठीक है। थार मरुस्थल विश्व का सबसे बड़, सबसे शुष्कतम मरुस्थल है, तो इसका नाम है आटाकामा, ठीक है, अटाकामा। विश्व का मरुस्थल विहीन महाद्वीप है, तो इसका नाम रहेगा आपका यूरोप, ठीक है, यूरोप। कालाहारी रेगिस्तान कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कालाहारी रेगिस्तान दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका में है। कहाँ पर? दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका में। सहारा मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो उत्तरी अफ्रीका में है सहारा मरुस्थल।
अटाकामा मरुस्थल किस दक्षिणी अमेरिकी देश में है? तो ये चिली में है। कहाँ पर? चिली में। मरुद्वीप किससे संबंधित है? तो मरुद्वीप रेगिस्तान से संबंधित है। विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल है तो यह है तकला मकान मरुस्थल। कहाँ पर है ये? चीन में। सहारा, अरेबिया जैसे उष्ण मरुस्थल नग्न मात्रा में वर्षा प्राप्त करते हैं, इसका कारण क्या है? तो देखिए इसका कारण है वे वायुमंडल के उष्ण कटिबंधीय उच्च दाब कटिबंध पर अवस्थित हैं, इसी कारण। देखिए क्वेश्चन आ रहा है यहाँ पर, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन है? तो हम पढ़ चुके हैं अभी, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा मरुस्थल। संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल कौन सा है? तो संसार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है थार मरुस्थल। ठीक है, ध्यान रखिएगा थार। देखिए युक्ति ज्ञान क्या कह रहा है, इंपॉर्टेंट है। संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल थार है। यहाँ का जनसंख्या घनत्व तिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जबकि अन्य मरुस्थलों में जनसंख्या घनत्व सात व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर ही मिलता है। गोबी मरुस्थल किस देश में है? क्वेश्चन है गोबी मरुस्थल किस देश में है? सही आंसर है मंगोलिया में। कहाँ पर है ये? मंगोलिया में है गोबी मरुस्थल। नहरें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो ये प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। पनामा नहर व्यापारिक दृष्टि से सुएज नहर की अपेक्षा कम महत्वपूर्ण क्यों है? तो देखिए घने आबाद देशों का व्यापार पनामा नहर के द्वारा नहीं होता है, इसी कारण से। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये कारण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पनामा नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पतन स्थित है? तो ये है कोलोन। क्या नाम है इसका? कोलोन। पनामा नहर के दक्षिणी सिरे पर स्थित पतन कौन सा है? तो इसका नाम है पनामा। विश्व की सबसे बड़ी जहाजरानी नहर है तो यह है सुएज नहर। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी जहाजरानी जहाजरानी नहर कौन सी है? सुएज नहर। सुएज नहर जोड़ती है तो ये भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। ठीक है, सुएज नहर का निर्माण कब प्रारंभ हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सुएज नहर का का निर्माण अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। सुएज नहर कब बनकर तैयार हुई? तो ये तैयार हुई अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। सुएज नहर की लंबाई कितनी है? तो सुएज नहर की लंबाई है 168 किलोमीटर। सू नहर किसको जोड़ती है? तो ये सुपीरियर सुपीरियर झील को हुरोन झील से जोड़ती है। ठीक है, ध्यान रखना। कील नहर जोड़ती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला कील नहर और सुएज नहर किसको जोड़ती है, दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो कील नहर उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है। कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से मिलाती है? तो देखिए वही क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया, आंसर है कील नहर।
क्रा नहर किस देश में स्थित है? तो ये थाईलैंड में है। कहाँ पर? थाईलैंड में। पनामा जलडमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार रखा गया था, तो ये हमबोल्ट ने रखा था। किसने? हमबोल्ट ने। सुएज नहर के खुलते ही बीच समुद्र यात्रा का छोटा मार्ग छोटा हो गया, तो ये हो गया लंदन से चेन्नई का। किसका? लंदन से चेन्नई। कौन सा देश प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ने के लिए पनामा नहर के प्रतिद्वंदी के निर्माण के लिए योजना बना रहा है? तो यह है निकारगुआ। क्या नाम है इसका? निकारगुआ। नदियां। जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन है? तो देखिए जल के आधार के आयतन, जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी है अमेजन नदी। कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो इसका नाम है राइन नदी। ठीक है, राइन नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है। बोल्गा नदी कहाँ गिरती है? तो बोल्गा नदी कैस्पियन सागर में गिरती है। किस सभ्यता को नील नदी का वरदान कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो मिस्र की सभ्यता को, ठीक है, नील नदी को मिस्र की सभ्यता का वरदान कहा जाता है। यूरोप की कौन सी नदी कोयला नदी के नाम से जानी जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कोयला नदी के नाम से जाना जाता है राइन नदी को। किसे? राइन को। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी ये राइन नदी ही है। कौन सी है? राइन नदी। यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यह है वोल्गा नदी। कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली नदी है कांगो नदी। कौन सी? कांगो। पराना और परगवे नदियों के संगम के पश्चात इसका सम्मिलित नाम हो जाता है, तो इसका नाम हो जाता है ला प्लाटा। ठीक है, ला प्लाटा। किस नदी का उद्गम भूमध्य रेखा के समीप से होता है? आंसर है नील नदी। विश्व की सर्वाधिक विश्वघाती नदी किसको कहा जाता है? तो विश्व की सर्वाधिक विश्वघाती नदी होंगको, होंग, होंगगो नदी को कहा जाता है। कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? तो देखिए पहले आया था भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली कांगो, अब पूछा गया है मकर रेखा को दो बार कौन सी नदी काटती है? तो यह है लिम्पोपो। क्या नाम है इसका? लिम्पोपो। किस नदी को यूरोपीय व्यापार की जीवन रेखा कहा जाता है? तो यूरोपियन व्यापार की जीवन रेखा कहते हैं राइन नदी को। किसे? राइन नदी को। महाबली गंगा किस देश की सबसे बड़ी नदी है? तो महाबली गंगा ये श्रीलंका देश की सबसे बड़ी नदी है। बांग्लादेश में किस नदी को पद्मा के नाम से पुकारा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से पुकारते हैं। किस नदी को तेल नदी के नाम से जाना जाता है? आंसर है नाइजर नदी को। रूस की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है तो यह है वोल्गा नदी।
लाल नदी किस देश में बहती है? तो लाल नदी ये वियतनाम में बहती है। एशिया की विशाल नदी मेकांग बहती है, तो ये मेकांग नदी बहती है आपके मलेशिया देश में। सीन नदी कहाँ बहती है? सीन नदी बहती है फ्रांस में। कहाँ पर? फ्रांस में। मरे डार्लिंग नदी कहाँ बहती है? तो मरे डार्लिंग नदी ऑस्ट्रेलिया में बहती है। नदी जो समुद्र में मिलने से पूर्व एक विस्तृत मरुस्थल से गुजरती है वह कौन है? तो इसका नाम है कोलोराडो। कोलोराडो। नील नदी कहाँ गिरती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नील नदी भूमध्य सागर में गिरती है। कहाँ पर? भूमध्य सागर में। जॉर्डन नदी कहाँ गिरती है? तो जॉर्डन नदी मृत सागर में गिरती है। हांगो नदी किस में गिरती है? तो हांगो नदी पीला सागर में गिरती है। कौन सी यूरोपीय नदी ब्लैक फॉरेस्ट से निकलकर काला सागर में गिरती है? तो इसका नाम है डेन्यूब। ठीक है, डेन्यूब नदी। ओब नदी किस में गिरती है? तो ओब नदी आर्कटिक सागर में गिरती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? तो चीन का शोक कहा जाता है हांगोह नदी को। कैस्पियन सागर में कौन सी नदी गिरती है? तो कैस्पियन सागर में गिरने वाली नदी है बोल्गा नदी। सर और आमू नदियां गिरती हैं तो ये अरल सागर में गिरती हैं। कहां पर? अरल। लंबाई के घटते क्रम में विश्व की तीन सबसे लंबी नदियां कौन सी है? तो देखिए पहली है नील, इसके बाद अमेजन, फिर मिसोरी या मिसिसिपी, मिसोरी मिसिसिपी। एशिया की कौन सी नदी दक्षिण को प्रभावित करती है? क्वेश्चन है एशिया की कौन सी नदी दक्षिण को प्रभावित करती है? आंसर है सालवीन। विश्व की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? देखिए लंबी की हम बात कर चुके हैं नील नदी, अब चौड़ी की बात आई है तो सबसे चौड़ी नदी है आपकी अमेजन। और विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यह है नील नदी। किस देश में यूफ्रेटस और टिग्रिस नदियां बहती हैं? तो ये बहती हैं इराक में। विश्व की अपवाह क्षेत्र, अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो यह है अमेजन। दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? राइट आंसर है अमेजन। देखिए दोस्तों यहाँ पर सीधे सीधे तथ्य लिखे गए हैं, अमेरिका की सबसे बड़ी नदी है अमेजन, लेकिन मैं आपको इसको क्वेश्चन की तरह बताकर बोल रहा हूँ, ठीक है ना। कुछ जैसे क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में उस पर, उस प्रकार मैं आपको बोल रहा हूँ। चलिए क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, बोल्गा नदी कहाँ गिरती है? बोल्गा नदी कहाँ गिरती है? तो याद रखिएगा बोल्गा नदी, देखिए बोल्गा नदी दोस्तों ये गिरती है आपके कैस्पियन सागर में। कहाँ? कैस्पियन सागर में। हिमानी झील इटास्का किस नदी का स्रोत है? क्वेश्चन है हिमानी झील इटास्का किस नदी का स्रोत है? तो यह है मिसिसिपी नदी का स्रोत है। किसका? मिसी जलप्रपात।
विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, आंसर है एंजल। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में है? तो यह है वेनेजुएला में। कहाँ पर? वेनेजुएला में। एंजल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये कोरिनो नदी पर है। कहाँ पर? कोरोनी सॉरी कोरोनी नदी पर है एंजल। बोयोमा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो बोयोमा जलप्रपात जेरे नदी पर है। स्टैनली जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो स्टैनली जलप्रपात कांगो नदी पर है। नियाग्रा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? इंपॉर्टेंट रहता है नियाग्रा, तो नियाग्रा जलप्रपात ये सेंट लॉरेंस नदी पर है। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? तो ये जाम्बेजी नदी से संबंधित है। नियाग्रा जलप्रपात किन दो झीलों के मध्य स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये इरी एवं ओटोरियो नदियों के बीच में स्थित है। क्या? नियाग्रा जलप्रपात। नियाग्रा प्रपात है तो ये आपका यूएसए में है। कहाँ पर? यूएसए। नियाग्रा जलप्रपात किसकी सीमा पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो नियाग्रा जलप्रपात यूएसए और कनाडा की सीमा पर स्थित है। झील विश्व की सबसे बड़ी झील है तो इसका नाम है कैस्पियन सागर। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, राइट आंसर सुपीरियर झील। कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? तो इसका नाम है बेकाल झील। सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील का नाम क्या है? तो इसका नाम है टीटीकाका झील। विश्व का सबसे बड़ी खारे पानी की झील है तो यह है कैस्पियन सागर। विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है तो यह है टीटीकाका। कौन सा देश युग्म अरल सागर के किनारे हैं? राइट आंसर है कजाकिस्तान एवं उज्बेकिस्तान। अमेरिका के झील प्रदेश में सम्मिलित पांच झीलों में से कौन सी पूर्णता संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है? तो इसका नाम है मिशिगन झील। विक्टोरिया झील अवस्थित है, क्वेश्चन है विक्टोरिया झील अवस्थित है तो ये है पूर्वी अफ्रीका में। कौन सी झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाती है? तो देखिए तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाने वाली झील है विक्टोरिया झील। कैस्पियन सागर स्थित है तो रूस और ईरान के बीच स्थित है कैस्पियन सागर। विक्टोरिया झील किन अफ्रीकी देशों के मध्य स्थित है? तो ये तंजानिया, कीनिया और जायरे के मध्य स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश को हजार झीलों का भूमि कहा जाता है? तो फिनलैंड को कहा जाता है हजार झीलों की भूमि। अफ्रीका महाद्वीप में कौन सा झील भूमध्य रेखा पर स्थित है? तो इसका नाम है न्यासा। ठीक है, न्यासा। विश्व की सर्वाधिक खारे पानी की झील बॉन झील किस देश में स्थित है? तो बॉन झील ये तुर्की में है। कहाँ पर? तुर्की में।
वह सागर कौन सा है जो भू भूबद्ध है? तो भूबद्ध है आपका अरल सागर, ठीक है, अरल सागर। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है, अफ्रीकी महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है विक्टोरिया झील। कौन सी झील है दोस्तों? विक्टोरिया झील अफ्रीकी महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। झीलों के अध्ययन को कहते हैं, क्वेश्चन है झीलों के अध्ययन को कहते हैं, तो लिम्नोलॉजी कहा जाता है झीलों के अध्ययन को। क्या? लिम्नोलॉजी। पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है, तो पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है मृत सागर। ध्यान रखिएगा, मृत सागर पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है। प्रसिद्ध अगुली योनुमा झील किस क्षेत्र में स्थित है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है। कहाँ? यूएसए में। क्षेत्रफल और आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो राइट आंसर कैस्पियन सागर। क्षेत्रफल व आयतन के आधार पर सबसे बड़ी झील कौन सी है? कैस्पियन सागर। भूगर्भिक हलचलों एवं धरातलों के बहिर्जात बलों से उत्पन्न झील क्या कहलाती है? तो इसको बोलते हैं प्राकृतिक झील। क्या कहते हैं? प्राकृतिक झील। संयुक्त राज्य अमेरिका की बृहत झीलों का पूरब से पश्चिम की ओर सही क्रम क्या है? तो यह है देखिए ओंटेरियो, इसके बाद है इरी, हुरोन झील, मिशिगन झील और लास्ट में है सुपीरियर झील। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? क्वेश्चन है कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? तो यह है बेकाल झील। कौन सी है? बेकाल झील। वायुमंडल, वायुमंडल की संरचना। वायुमंडल का सर्वाधिक स्थायी तत्व है तो यह है जल बाष्प। वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है? तो सर्वाधिक मात्रा में मिलती है दोस्तों नाइट्रोजन गैस। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? तो अक्रिय गैस है आर्गन। कौन सी है? आर्गन। वायुमंडल मुख्यतः गर्म होता है, तो वायुमंडल मुख्यतः पृथ्वी से विकिरण के द्वारा गर्म होता है। कैसे? पृथ्वी से विकिरण के द्वारा गर्म होता है। वायुमंडल की गैसों की बढ़ती मात्रा का क्रम क्या है? तो देखिए सबसे पहले ओजोन, बढ़ती हुई मात्रा क्रम है ये, पहले ओजोन, इसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन। कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है? तो आंसर है CO2। सूर्य की तीव्र किरणों द्वारा झुलसने से वायुमंडल की कौन सी गैस हमारी रक्षा करती है? तो यह है ओजोन। भूपृष्ठ से परावर्तित अवरक्त विकिरण के अवशोषण द्वारा भू वायुमंडल के तापमान में वृद्धि की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है ग्रीन हाउस प्रभाव। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वायुमंडल में नाइट्रोजन का प्रतिशत है, तो यह है 78%। पृथ्वी के धरातल से ऊपर की ओर वायुमंडल के विभिन्न स्तरों का सही अनुक्रम क्या है? तो देखिए सबसे पहले आएगा क्षोभमंडल, फिर समताप मंडल, मध्य मंडल, फिर आयन मंडल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस मंडल को संवहन मंडल भी कहते हैं? तो संवहन मंडल कहा जाता है क्षोभ मंडल को।
क्षोभ मंडल वायुमंडल का सबसे तप्त परत है क्योंकि, इसलिए क्योंकि यह पृथ्वी के पृष्ठ से तप्त हो जाती है। क्षोभ मंडल एवं समताप मंडल के बीच स्थित संक्रमण क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो इसको मध्य सीमा कहते हैं। क्या? मध्य सीमा। पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है? तो ये होता है क्षोभ मंडल में। कहाँ पर? क्षोभ मंडल में। वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन किसके कारण होते हैं? तो ये होते हैं क्षोभ मंडल में। मेघ गर्जन वायुमंडल की किस परत में होता है? तो मेघ गर्जन वायुमंडल की क्षोभ मंडल परत में होता है। वायुमंडल की किस परत में तापमान में बहुत अधिक उतार चढ़ाव नहीं होता? तो यह है समताप मंडल। ओजोन परत पाई जाती है, तो ओजोन परत पाई जाती है समताप मंडल में। हमारी वायुमंडल में ओजोन की परत हमारी मदद करती है, तो यह पराबैंगनी किरणों को अवशोषण करने करके हमारी मदद करती है। समुद्र तल पर औसत वायुदाब कितना होता है? तो ये होता है एक हजार तेरह दशमलव पच्चीस मिली बार। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। समुद्र तल पर वायुदाब कितना होता है औसत में? एक हजार तेरह दशमलव पच्चीस मिली बार। वायुदाब प्रायः सर्वाधिक होता है जब वायु होती है, तो ठंडी एवं शुष्क होती है जब। वायुदाब में अचानक आने वाली कमी किसका सूचक है? तो यह है तूफानी मौसम का। सामान्य वायुदाब पाया जाता है तो सागर तल पर सामान्य वायुदाब पाया जाता है। ग्लोब पर दाब कटिबंध की संख्या कितनी है? तो उनकी संख्या है सात। विषुवत निम्न दाब पेटी का विस्तार विषुवत रेखा के दोनों ओर कितने अक्षांश तक मिलता है? तो ये मिलता है पांच डिग्री। डोलड्रम पेटी का विस्तार सामान्यतः पाया जाता है पांच डिग्री उत्तर से पांच डिग्री दक्षिण। डोलड्रम क्षेत्र की विशेषता क्या है? तो डोलड्रम क्षेत्र की विशेषता है निम्न दाब एवं शांत पवन। शांत पेटी किस रेखा के दोनों ओर पाई जाती है? तो ये भूमध्य रेखा के दोनों ओर पाई जाती है। ओजोन परत पृथ्वी से करीब ऊंचाई पर है, तो ये 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर है। जेट धाराएं प्रायः कहाँ पाई जाती हैं? तो जेट धाराएं पाई जाती हैं क्षोभ सीमा में। वायुमंडल किस कई प्रकार की गैसों के मिश्रण से बना है? पृथ्वी के नजदीक वायुमंडल में मुख्यतः पाई जाती है, तो ये पाई जाती है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। वायुमंडल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशत है? तो सही आंसर है नाइट्रोजन का। कितना? 78%। ओजोन परत अवस्थित है, तो ओजोन परत अवस्थित है दोस्तों समताप मंडल में। कहां पर? समताप मंडल में। रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के निम्नलिखित स्तरों में से कौन सा उत्तरदायी है? तो यह है आयन मंडल, जिसको आप आयनोस्फीयर भी कहते हैं। संचार उपग्रह वायुमंडल में किस स्तर पर अवस्थित किए जाते हैं? तो ये किए जाते हैं बाहरी मंडल में। ठीक है, संचार उपग्रह वायुमंडल के किस स्तर में अवस्थित किए जाते हैं? बाहरी मंडल में।
पवन। व्यापारिक हवाएं किन अक्षांशों से किन अक्षांशों की ओर बहती हैं? तो ये अश्व अक्षांश से विषुवत रेखा की ओर बहती हैं। उच्च दाब क्षेत्र से भूमध्य सागर की ओर चलने वाली पवनें होती हैं, तो ये हैं व्यापारिक पवनें। पूरे वर्ष एक ही दिशा में प्रभावित होने वाली पवन क्या कहलाती है? तो उसको बोलते हैं सनातनी पवन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वे नियमित हवाएं जो कि गरजता चालीसा, प्रचंड पचासा, चीखता साठा के उपनाम से जानी जाती है, किस प्रकार की हवाएं हैं ये? तो ये है आपकी पछुआ पवन, ठीक है, पछुआ पवन। दहाड़ता चालीसा क्या है? तो दक्षिणी गोलार्ध में 40 डिग्री अक्षांश के पास चलने वाली तेज हवा है, ठीक है, आप समझ सकते हैं चालीसा 40 डिग्री। भयंकर 50 चलते हैं, तो देखिए भयंकर 50 50 डिग्री दक्षिणी अक्षांश में चलते हैं। चीखता साठा पवन प्रभावित होती है, तो चीखता साठा पवन प्रभावित होती है 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के निकट। मानसून शब्द का तात्पर्य है, तो मानसून शब्द का तात्पर्य है हवाओं के रुख का बदलना। मानसूनी हवाएं, तो देखिए निम्न दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर चलती हैं, ठीक है, निम्न दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर चलती हैं। आल्प्स पर्वत के उत्तरी भाग में बहने वाली उष्ण शुष्कीय स्थानीय हवाओं को क्या कहते हैं? तो इसको फोन कहा जाता है। क्या कहते हैं? फोन। रॉकी पर्वत, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों पर उतरने वाली हवा को संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में क्या कहा जाता है? तो अमेरिका और कनाडा में इसको चिनकू के नाम से जाना जाता है। कौन सी वायु स्विट्जरलैंड में उत्तरी अल्पांश के विमुख ढाल पर बहती है? तो ये है फोन। पछुआ पवन, पछुआ हवाएं वे हवाएं हैं जो बहती हैं, तो ये भूमध्य रेखा से 30 डिग्री से 60 डिग्री उत्तर दक्षिण अक्षांश की के मध्य बहती हैं। समुद्री समीर बहती है, तो समुद्री समीर ये दिन के समय बहती है। वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर रखी जाती है, तो पृथ्वी के घूर्णन के द्वारा। व्यापारिक पवनों की परिघटना किस कारण से होती है? तो ये होती है ऊष्मा का संवहन के कारण, ठीक है, ऊष्मा के संवहन के कारण। श्री सिरोको सिरोको एक नाम किस अर्थ के लिए प्रयुक्त होता है? तो ये स्थानीय पवन है, ठीक है। डोलड्रम क्या है? तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डोलड्रम। डोलड्रम क्या है? तो उष्ण कटिबंधीय पवन पट्टी है ये, क्या? डोलड्रम। चक्रवात तथा प्रति चक्रवात। चक्रवात की उत्पत्ति किस प्रकार होती है? तो दो भिन्न तापमान वाली वायु राशियों के मिलने से चक्रवात की उत्पत्ति होती है। चक्रवात का शांत क्षेत्र क्या कहलाता है? तो चक्रवात का शांत क्षेत्र चछु कहलाता है, चछु।
चक्रवात की आंख एक विशेषता है, तो ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात की। फ्रंटल वर्षा किस कारण से होती है? तो फ्रंटल वर्षा चक्रवातीय गतिविधि के कारण होती है। टी मापक यानी कि टी स्केल पर किसका मापन किया जाता है? तो चक्रवातों की शक्ति का मापन किया जाता है। बिली बिली है, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है बिली बिली है, इंपॉर्टेंट है, आंसर है ये उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया का उष्णकटिबंधीय चक्रवात है ये, ठीक है, आप कह सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की एक हवा भी इसको कह सकते हैं। बैरोमीटर में पारे के तल के अचानक गिरावट का सूचक है, तो ये तूफान का सूचक होता है, ठीक है, अचानक गिरावट। टोर्नेडो बहुत प्रबल उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं जो उठते हैं, तो ये कैरिबियन सागर में उठते हैं। हरिकेन चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हरिकेन चलते हैं तो ये चलते हैं मिसिसिपी घाटी में, कहाँ? मिसी फिलीपींस, जापान तथा चीन सागर में जो उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान आते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो इनको टाइफून बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। फिलीपींस, जापान, चीन सागर में जो चक्रवाती तूफान आते हैं, उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान, चक्रवाती तूफान, उन्हें टाइफून कहते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को ऑस्ट्रेलिया में किस नाम से जाना जाता है? तो इसको बिली बिली के नाम से जाना जाता है। टोर्नेडो का मुख्य संबंध है तो उत्तरी अमेरिका से है टोर्नेडो का मुख्य संबंध। प्रति चक्रवात की विशेषता क्या है? तो प्रति चक्रवात की विशेषता है स्वच्छ आसमान। उच्च दबाव वाली हवाएं जो केंद्र से बाहर की ओर चलती हैं क्या कहलाती हैं? तो इसको प्रति चक्रवात कहते हैं। प्रति चक्रवात, प्रति चक्रवात में वायुदाब कहाँ अधिक होता है? तो केंद्र पर अधिक होता है। कहाँ पर? केंद्र में अधिक होता है। प्रति चक्रवात किस क्षेत्र में कम उत्पन्न होते हैं? तो ये भूमध्य रेखीय क्षेत्र में कम उत्पन्न होते हैं। प्रति चक्रवात की आकृति सामान्यतः होती है तो ये गोलाकार होता है। कैसा? गोलाकार। प्रति चक्रवात वायु की दिशा होती है तो देखिए उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के अनुकूल और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। टोर्नेडो है तो टोर्नेडो एक अति निम्न दाब केंद्र होता है। डोलड्रम क्या है? तो डोलड्रम भूमध्य रेखा के आसपास अल्प दाब का क्षेत्र है। क्या? डोल मेघ, किस मेघ को मोती की माता कहा जाता है? तो, तो पच्छाभ मेघ को मोती की माता कहते हैं। कौन सा मेघ अत्यधिक वर्षा के लिए प्रख्यात है? तो यह है वर्षा स्तरीय मेघ। कौन सा? वर्षा स्तरीय मेघ। ओक्टास मापनी का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? तो मेघाच्छा मेघाच्छादन की मात्रा के लिए। नेफोमीटर किसका मापन किया जाता है? इंपॉर्टेंट है नेफोमीटर, तो बादल की दिशा व गति को मापता है नेफोमीटर। कौन सा मेघ वायुमंडल में सर्वाधिक ऊंचाई पर निर्मित होता है? तो इसका नाम है पच्छाभ मेघ। कौन सा नाम है? क्या नाम है? पच्छाभ मेघ।
रेगिस्तानों में बादल बरसते नहीं हैं, तो निम्न आर्द्रता के कारण रेगिस्तान में बादल बरसते नहीं हैं। किसी स्थान विशेष की वर्षा निर्भर करती है, तो यह पर्वतों की दिशा पर निर्भर करती है। भूमध्य रेखीय प्रदेश में किस प्रकार की वर्षा होती है? तो यहाँ पर संवहनीय वर्षा होती है। शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में सामान्यतः किस प्रकार की वर्षा होती है? तो यह है चक्रवातीय वर्षा। पवन विमुख ढालों की अपेक्षा पवन विमुख ढालों पर वृष्टि अधिक होती है, यह किस प्रकार की विशेषता है? तो यह पर्वतकृत विशेषता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, संसार की अधिकांश वर्षा किस रूप में होती है? तो यह पर्वतीय वर्षा है। किस क्षेत्र में साल भर वर्षा होती है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, भूमध्य रेखीय क्षेत्र में साल भर वर्षा होती है। किस क्षेत्र में जाड़े के ऋतु में वर्षा होती है? तो भूमध्य सागरीय क्षेत्र में। वृष्टि छाया प्रदेश किसे कहते हैं? तो वृष्टि छाया प्रदेश पर्वतों के पवनाभिमुख ढाल को कहा जाता है। समान वर्षा की मात्रा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बोलते हैं आइसोहाइट। किस प्रकार की वर्षा बिजली की चमक एवं बादलों की गरज के साथ होती है? तो ये होती है संवहनीय वर्षा। विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है, तो विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है मासिनराम। विश्व का सर्वाधिक शुष्क स्थल कौन सा है? तो विश्व का सर्वाधिक शुष्क स्थल है अटाकामा, ठीक है, अटाकामा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कृत्रिम वर्षा में किसका प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग किया जाता है कृत्रिम वर्षा में। रेगिस्तान में बादल अपक्षय होकर क्यों नहीं बरसते? तो कम आर्द्रता के कारण। सर्वाधिक ऊंचाई के बादल हैं तो पच्छाव, पच्छाव स्तरी। किस प्रक्रिया में जलवाष्प गैस से तरल अवस्था में बदल जाती है? तो इसको बोला जाता है संघनन, ठीक है, संघनन। मेघों का निर्माण किस प्रकार होता है? तो अस्थिर वायु द्वारा मेघों का निर्माण होता है। पच्छाव मेघों का रंग श्वेत और बनावटी कैसी होती है? तो पक्षी के पतले परों के जैसे होती है, ठीक है, पक्षी के पतले परों के जैसे। जलमंडल, महासागर एवं सागर। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन है? तो सही आंसर है प्रशांत महासागर। विश्व का सबसे छोटा महासागर तो ये है आपका आर्कटिक महासागर। किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? तो छिपता हुआ महासागर आर्कटिक महासागर को कहते हैं। किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो प्रशांत महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है।
विश्व के, विश्व का चार सबसे बड़ी महासागरों में कौन शामिल नहीं है? तो अटलांटिक महासागर विश्व के चार सबसे बड़ी महासागरों में शामिल नहीं है। विश्व की सबसे गहरी खाई मारियाना ट्रेंच किस महासागर में है? इंपॉर्टेंट है, मारियाना या फिर मैरियाना ट्रेंच, ये प्रशांत महासागर में है। अग्नि वलय की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिंग ऑफ फायर, तो ये प्रशांत महासागर में पाई जाती है। अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग है तो इसको बोलते हैं प्यूर्टो रिको ट्रेंच, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। विश्व का सब सर्वाधिक चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट किस महासागर में स्थित है? तो ये आर्कटिक महासागर में है। कहां पर? आर्कटिक महासागर में। वर्तमान भूमध्य सागर को किस प्राचीन महासागर का अवशेष माना जाता है? तो इसको टेथिस सागर का, का अवशेष माना जाता है। देखिए बल्ब जल रहा है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या कह रहा है? द ग्रेट ओशन ट्रेड मार्ग किस महासागर से होकर गुजरता है? तो ये उत्तरी अटलांटिक महासागर से होकर गुजरता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखना। बरमूडा त्रिभुज किस महासागर में अवस्थित है? तो ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में है। कौन? बरमूडा त्रिभुज। समुद्र पृथ्वी की सतह पर लगभग कितना घेरे हुए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा भी जाता है। आंसर है सत्तर प्रतिशत घिरा हुआ है। कौन सा सागर महासागरीय मरु मरुभूमि के रूप में अभिहित किया जाता है? तो सारगैसो सागर को। सारगैसो सागर अवस्थित है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उत्तरी अटलांटिक महासागर में है सारगैसो सागर। तस्मान सागर किसके मध्य है? तो तस्मान सागर ऑस्ट्रेलिया व न्यूजीलैंड के मध्य है। किस सागर की सीमाएं तीन महाद्वीपों को स्पर्श करती हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह है बेरिंग सागर। कौन सा सागर स्थलबद्ध है? तो अरल सागर स्थलबद्ध है। किस सागर का तट नहीं है? तो सारगैसो सागर का तट नहीं है। तुर्की के उत्तर में है, तो तुर्की के उत्तर में है काला सागर। ध्यान रखिएगा, तुर्की के उत्तर में है काला सागर। विश्व का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो यह है दक्षिण चीन सागर। विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो मैक्सिको की खाड़ी विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी है। कौन सी समुद्रिक नहर उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है? तो यह है कील नहर। विश्व में किस खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है? तो हडसन की खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है। सारगैसो सागर प्रख्यात है, तो ये समुद्री शैवाल से भरा स्थिर जल हेतु प्रसिद्ध है। सबसे लवणीय सागर है, तो ये है मृत सागर। जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है? तो जॉर्डन और इजराइल के मध्य है मृत सागर, ठीक है, जो कि सबसे लवणीय सागर है।
सेली बीज सागर जहाँ है वह है, तो सेली बीज सागर ये है आर्कटिक महासागर में। 19 ईस्ट रोज कहाँ पर स्थित है? तो ये हिंद महासागर में है। कहाँ? हिंद महासागर। आकस्मिक आकस्मिक बाढ़ का संबंध किससे है? तो ये सुनामी से है। जिस महासागर से सारगैसो संबंधित है वह कौन सा है? तो राइट आंसर है उत्तरी अटलांटिक। युक्ति ज्ञान क्या कहता है? देखिए इंपॉर्टेंट है। सारगैसो सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित एक क्षेत्र है। इस क्षेत्र का नाम सारगैसम नाम की वनस्पति बहुलता में पाई जाती है, जिसके कारण इसका नाम सारगैसो पड़ा है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। सारगैसो समुद्र की विशिष्टता है, तो ये विशिष्टता समुद्री वनस्पति है इसकी। क्या? समुद्री वनस्पति। महासागरीय जलधाराएं, विश्व की सबसे तेज बहने वाली महासागरीय जलधारा कौन सी है? तो ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे तेज बहने वाली है महासागरीय जलधारा गल्फ स्ट्रीम जलधारा। कौन सी महासागरीय जलधारा यूरोप का गर्म कम्बल के नाम से लोकप्रिय है? तो यूरोप का गर्म कम्बल कहते हैं गल्फ स्ट्रीम जलधारा को। किस जलधारा को क्रिसमस के बच्चे की धारा कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्रिसमस के बच्चे की धारा कहते हैं अल नीनो जलधारा को। गहरा नीला रंग होने के कारण किस जलधारा को जापानी लोग जापान की काली धारा कहते हैं? तो इसका नाम है क्यूरोसियो जलधारा। किस जलधारा को हम्बोल्ट की जलधारा के नाम से भी जाना जाता है? तो हम्बोल्ट की जलधारा के नाम से जाना जाता है पेरू की जलधारा को। समुद्र की गर्म जलधाराएं किस ओर जाती हैं? तो ये ध्रुवों की ओर जाती हैं। गल्फ स्ट्रीम धारा की उत्पत्ति होती है तो ये मैक्सिको की मैक्सिको की खाड़ी में होती है। एल नीनो जलधारा कहाँ प्रकट होती है? तो एल नीनो जलधारा पेरू के तट पर प्रकट होती है। चिली और पेरू के तट से दूर शीत जल के अप्रवाह से बनी धारा क्या कहलाती है? इसको हम्बोल्ट धारा कहते हैं। महासागर की जलधाराओं का एक असर यह होता है कि वे जल को साफ रखती हैं, ध्यान रखना। लेब्राडोर की ठंडी धारा और गल्फ स्ट्रीम की गर्म धारा कहाँ एक दूसरे को मिलती हैं? तो ये उत्तरी अमेरिका के उत्तरी पूर्वी तट पर मिलती हैं। अफ्रीका के दक्षिण पश्चिम तट पर बहने वाली महासागरीय जलधारा कौन सी है? तो इसका नाम है बेंगुला जलधारा। कौन सी धारा दक्षिणी अटलांटिक महासागर में धाराओं के एक पूर्ण वृत्त के निर्माण में योगदान नहीं देती? तो इसका नाम है केनारी। शीत समुद्री धारा है, तो शीत समुद्री धारा है हम्बोल्ट। ठीक है, ध्यान रखिएगा, हम्बोल्ट एग्जाम में पूछी जाती है ये।
हिंद महासागर धाराओं के नियमित दिशा में परिवर्तन के लिए कौन सा कारक उत्तरदायी है? तो ये है हिंद महासागर में मानसूनी प्रभाव पाया जाता है, ये इसका कारक है। बेंगुला धारा है तो ये ठंडी महासागरीय धारा है। रेनेल जलधारा किस महासागर की जलधारा है? तो रेनेल जलधारा अटलांटिक महासागर की जलधारा है। ब्राजील की जलधारा है तो ब्राजील की जलधारा है गर्म जलधारा। देखिए इसका नाम ही है ब्राजील की जलधारा, ठीक है। पूर्वी ऑस्ट्रेलिया धारा किस प्रकार की धारा है? तो ये गर्म सागरीय धारा है। अगुलहास धारा चलती है तो अगुलहास धारा चलती है हिंद महासागर में। चलिए आगे क्वेश्चन बनता है, निम्न में से कौन सी शीत धारा है? शीत धारा इसमें से पेरूबियन यानी कि हमबोल्ट। गल्फ स्ट्रीम है तो गल्फ स्ट्रीम एक महासागरीय जलधारा है, ठीक है। गल्फ स्ट्रीम एक महासागरीय जलधारा है। महासागरीय लवणता, विश्व में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है तो ये पाई जाती है मृत सागर में। सागरीय जल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला लवण कौन सा है? तो यह है सोडियम क्लोराइड। महासागरीय जल में लवणता की सर्वाधिक मात्रा किन अक्षांशों के मध्य पाई जाती है? तो यह है 20 डिग्री से 40 अक्षांश के मध्य। समुद्र जल की औसत लवणता होती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है 35 प्रतिशत। महासागरीय जल की सर्वाधिक लवणता पाई जाती है तो यह पाई जाती है 35 डिग्री अक्षांश के निकट। कहाँ? 35 डिग्री अक्षांश के निकट। सामान्यतः महासागरीय जल की लवणता गहराई में वृद्धि के साथ साथ क्या होता है इसमें? तो ये बढ़ती है। लवणता की मात्रा सर्वोच्च है तो ये मृत सागर में है। सागरीय लवणता का स्रोत क्या है? तो इसका स्रोत होती है नदियां। अरब सागर के पानी का औसत खारापन कितना है? तो यह है 35 पीपीटी, ठीक है। मृत सागर में उच्च लवणता का कारण क्या है? तो मृत सागर में उच्च लवणता का कारण है स्थिर जल। काला सागर में लवणता की मात्रा कम होने का कारण क्या है? तो नदियों द्वारा स्वच्छ जल की आपूर्ति। किस महासागर की लवणता सबसे अधिक है? तो यह है अटलांटिक महासागर की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन है, उत्तर सागर में अपेक्षाकृत अधिक लवणता का कारण क्या है? आंसर है उत्तरी अटलांटिक प्रभाव प्रवाह। लवणता की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है तो ये पाई जाती है मृत सागर में। कहाँ पर? मृत सागर में। अगला क्वेश्चन है, लवणता की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। देखिए दो क्वेश्चन एक ही सेम टू सेम है, बस अलग अलग एग्जाम में पूछे गए हैं। तो ये है आंसर इसका मृत सागर।
जल संधियां, कौन सी जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से पृथक करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह आपकी जिब्राल्टर जल संधि। डोवर जल संधि जोड़ती है, तो डोवर जल संधि इंग्लिश चैनल को उत्तरी सागर से जोड़ती है। कौन सी जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर स्थित है? तो यह है बेरिंग जल संधि। विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? तो विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि है डेविस जल संधि। बेरिंग जल संधि किन दो स्थलों, स्थल भागों को अलग करती है? तो ये करती है एशिया को उत्तरी अमेरिका से। हारमुज जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो ये ईरान और ओमान को अलग करती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया और पपुआ न्यू गिनी को कौन अलग करता है? तो ऑस्ट्रेलिया और पपुआ न्यू गिनी को टारस जल संधि अलग करती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो भारत और श्रीलंका को। बेरिंग जल डमरू मध्य अलग करता है, तो बेरिंग जल डमरू मध्य आर्कटिक सागर को प्रशांत महासागर से अलग करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मलक्का जल संधि किन दो सागरों को संयुक्त करती है यानी कि जोड़ती है? तो ये अंडमान सागर और दक्षिण चीन सागर को जोड़ती है। भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाली जलसंधि का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर है जिब्राल्टर जलसंधि। जाफना प्रायद्वीप तथा श्रीलंका की मुख्य भूमि भूमि को जोड़ने वाला पास है। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, आंसर है एलिफेंटा पास। जिब्राल्टर जलसंधि किन दो देशों को एक दूसरे से अलग करती है? तो इनका देखिए ये स्पेन और मोरक्को को अलग करती है। कौन सा जलाशय अंडमान और निकोबार द्वीप द्वीप समूह को अलग करता है? आंसर है ten degree channel. Palk Strait किन के बीच स्थित है? देखिए ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था, टेन डिग्री चैनल वाला ये भी इंपॉर्टेंट है। तो पाक स्ट्रेट बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी के बीच स्थित है ये। किस जल जल डमरू मध्य से निकल निकली निकाली गई सुरंग यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को जोड़ती है? तो यह डोवर जल डमरू मध्य में। कौन सा जल डमरू मध्य अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है बेरिंग जल डमरू मध्य। इंग्लिश चैनल स्थित है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखिएगा। इंग्लिश चैनल ये इंग्लैंड और फ्रांस के बीच स्थित है। हिंद महासागर और लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो बाब अल मंदेब ये हिंद महासागर और लाल महासागर को जोड़ती है। मलक्का जल संयोजक में आने जाने की सुविधाएं हैं, तो हिंद महासागर से चीन सागर तक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक, देखिए निम्नलिखित जल डमरू मध्य में से किसी एक से निकाली गई सुरंग यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को जोड़ती है, तो यह है डोवर जल डमरू मध्य। कौन सा है? डोवर जल डमरू मध्य। दस डिग्री चैनल पृथक करता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दस डिग्री चैनल अंडमान को निकोबार द्वीप से अलग करता है।
प्रवाल भित्ति, प्रवाल क्या है? तो ये एक समुद्री जीव है। प्रवाल भित्ति है तो प्रवाल भित्ति समुद्री जीवों द्वारा निर्मित भित्ति होती है। कौन सा सागर प्रवाल की उत्पत्ति के लिए उपयुक्त है? तो यह है उष्णकटिबंधीय महासागर। प्रवाल के विकास के लिए औसत सागरीय लवणता होनी चाहिए, तो ये होनी चाहिए 27 से 32 प्रतिशत। प्रवाल भित्तियाँ मुख्य रूप से पाई जाती हैं तो 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ अक्षांश के मध्य। जो प्रवाल भित्ति समुद्र से, समुद्र तट से कुछ दूर हटकर बनी होती है कहलाती है, तो ये कहलाती है अवरोधक प्रवाल भित्ति। किस प्रवाल भित्ति का आकार घोड़े के नाल या मुद्रिका के समान होता है? तो यह है एटॉल। तटीय प्रवाल भित्ति एवं स्थल खंड के बीच विकसित होने वाले लेगून को क्या कहा जाता है? तो इसको बोट चैनल कहते हैं। प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित भू अवतलन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये डार्विन ने किया था। किसने? डार्विन ने। प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित हिमानी नियंत्रण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? राइट आंसर है डेली ने। किसने? डेली ने। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर है। ग्रेट बैरियर रीफ की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः कितनी है? तो ग्रेट बैरियर रीफ की लंबाई है 1900 किलोमीटर और चौड़ाई है 160 किलोमीटर। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित ग्रेट बैरियर रीफ किस प्रवाल भित्ति का उदाहरण है? तो ये अवरोधक प्रवाल भित्ति का उदाहरण है। प्रवाल भित्तियां समुद्री प्रतिरूप है, तो ये उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का है। किसका? उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति किस देश के निकट पाई जाती है? तो ये पाई जाती है ऑस्ट्रेलिया के निकट। ग्रेट बैरियर रीफ किसके समीप स्थित है? तो ये ऑस्ट्रेलिया के समीप है। कोरल रीफ या जीवाश्म पट्टी प्रायः कहाँ पाई जाती है? तो 180 डिग्री सेल्सियस से ऊपर शीतोष्ण जलवायु क्षेत्र में ये पाई जाती है। पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध प्रवाल भित्ति मृत हो रही है, तो ये अत्यधिक मत्स्यन के कारण के कारण मृत हो रही है। कोरल रीफ या जीवाश्म पट्टी प्रायः कहाँ पाई जाती है? तो कर्क और मकर रेखा के बीच तटीय क्षेत्रों में ये पाई जाती है। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना है ये, तो ये है प्रशांत महासागर में। प्रवाल द्वारा निर्मित ग्रेट बैरियर रीफ किस तट के समीप है? तो ग्रेट बैरियर रीफ ये क्वींसलैंड के समीप है। कहाँ पर है? क्वींसलैंड के समीप है।
ज्वार भाटा प्रगामी तरंग सिद्धांत किसकी उत्पत्ति की व्याख्या करता है? तो प्रगामी तरंग सिद्धांत ज्वार भाटा की उत्पत्ति की व्याख्या करता है। ज्वार भाटा की उत्पत्ति के संबंध में प्रगा, प्रगामी तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो ये किया था विलियम बेवेल ने। किसके गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पृथ्वी पर सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है। असाधारण रूप से उच्च एवं निम्न ज्वार जो अमावस्या या पूर्णिमा को, जबकि सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी लगभग संरेखित हो आते जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? तो इसको व्रत ज्वार कहते हैं या फिर स्प्रिंग भी कहा कहा जाता है। दैनिक ज्वार भाटा के मध्य समय अंतर होता है, तो ये होता है 24 घंटे बावन मिनट का। अर्ध दैनिक ज्वार भाटा प्रायः कितने समय बाद आता है? तो ये आता है 12 घंटे 26 मिनट के बाद। जब सूर्य एवं चंद्रमा पृथ्वी के निकटतम पहुंचकर सीधी अवस्था प्राप्त कर लें तो ऐसी स्थिति में आने वाले ज्वार को क्या कहते हैं? तो इसको सर्वोच्च ज्वार कहा जाता है। क्या कहते हैं? सर्वोच्च ज्वार। ज्वारों की उत्पत्ति के लिए कौन उत्तरदायी कारक है? तो यह है पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल तथा चंद्रमा एवं सूर्य का गुरुत्वाकर्षण। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार कहाँ आता है? तो यह आता है फंडी की खाड़ी में। कहाँ? फंडी की खाड़ी में। ज्वार भाटा की उत्पत्ति में किसका प्रभाव अधिक है? आंसर है चंद्रमा का। महासागर में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के क्या कारण है? तो गुरुत्वाकर्षण अथवा अभिकेंद्रीय बल तथा अपकेंद्रीय बल, ये तीनों ही ज्वार भाटा की उत्पत्ति के कारण है महासागर में। अप्रत्यक्ष उच्च ज्वार उत्पन्न होने का कारण क्या है? तो यह है पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल। महासागर में ऊंची जल तरंग कैसे उत्पन्न होती हैं? तो ये होती हैं चंद्रमा से। कैसे? चंद्रमा से। ऊर्जा संसाधन, विश्व के कुल ऊर्जा उत्पादन में योगदान के आधार पर ऊर्जा संसाधन का सही अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए अवरोही क्रम में है ये, पहले पेट्रोलियम, फिर कोयला, उसके बाद प्राकृतिक गैस और लास्ट में जल विद्युत। विश्व के कुल व्यापारिक ऊर्जा उत्पादन का सर्वाधिक भाग किस स्रोत से प्राप्त होता है? तो ये प्राप्त होता है पेट्रोलियम से। किससे? पेट्रो पेट्रोलियम पदार्थ कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो ये तलछटीय चट्टानों से प्राप्त होते हैं। पेट्रोलियम के संचित भंडार की दृष्टि से देशों का सही अवरोही क्रम क्या है? तो पहले आता है सऊदी अरब, इसके बाद इराक, फिर कुवैत, फिर ईरान। कौन सा देश एक वर्ष में सर्वाधिक मात्रा में कच्चे तेल का उत्पादन करता है? आंसर है सऊदी अरब।
कहाँ विश्व का सबसे बड़ा प्रमाणित तेल भंडार स्थित है? तो ये है सऊदी अरब में। बाकू किसके लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाकू ये खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध है। मध्य पूर्व के खनिज तेलों में अग्रणी उत्पादक है, तो यह है सऊदी अरब। ओपेक देशों में खनिज तेल का सबसे अधिक उत्पादन कौन करता है? तो ये करता है सऊदी अरब। गैर तेल निर्यातक देशों में खनिज तेल उत्पादन में अग्रणी देश कौन है? तो ये है संयुक्त राज्य अमेरिका। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। विश्व में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा आयातक बड़ा आयातक कौन है? तो ये है संयुक्त राज्य अमेरिका। खनिज तेल का प्रथम कुआँ अठारह सौ उनसठ ईस्वी में किस देश में खोदा गया था? तो ये खोदा गया था संयुक्त राज्य अमेरिका में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व का सबसे बड़ा खनिज तेल उपभोक्ता देश कौन है? तो ये है यूएसए, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका। किस देश में सर्वप्रथम पेट्रोलियम का उत्पादन हुआ था? तो ये हुआ संयुक्त राज्य अमेरिका में। पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस एवं जल समानता एक साथ पाए जाते हैं, ऊपर से नीचे की ओर इनका सही क्रम क्या है? तो देखिए, पहले आता है प्राकृतिक गैस, फिर पेट्रोल, फिर फिर जल, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक देश कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर है कनाडा। थोरियम का सबसे अधिक भंडार कहाँ पाया जाता है? तो थोरियम का सबसे अधिक भंडार भारत में पाया जाता है। किसे स्टैटिक मिनरल्स कहा गया है? तो खनिज तेल को। विश्व में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश है संयुक्त राज्य अमेरिका। विश्व में पवन ऊर्जा उत्पादक देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो पांचवा स्थान है। पर्यावरण के अनुकूल होने के कारण किसे श्वेत कोयले के नाम से भी जाना जाता है? तो श्वेत कोयले के नाम से जल विद्युत को जाना जाता है। विश्व की सभी नदियों में किसकी संभाव्यता जल विद्युत क्षमता अधिकतम है? तो यह है कांगो नदी, ठीक है, कांगो नदी या जायरी नदी। विश्व में अधिकतम संभाव्य जल शक्ति वाले कतिपय नदी बेसिन कौन से हैं? तो यह है कांगो, कोलंबिया, यांगटिशियांग। विद्युत उत्पादन के लिए भूतापीय ऊर्जा का प्रयोग सबसे पहले किस देश ने किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर है इटली ने किया था। किसने? इटली देश ने किया था। किस देश में जल विद्युत ही विद्युत ऊर्जा का एकमात्र स्रोत है? तो यह है आपका स्विट्जरलैंड। जल विद्युत उत्पादन हेतु सर्वाधिक उपयुक्त भौगोलिक दशाएं किस देश में उपलब्ध हैं? तो यह है कांगो गणराज्य में। कोयले की सर्वोत्तम किस्म कौन सी है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बहुत ही ज़्यादा। तो कोयले की सबसे अच्छी किस्म है एंथ्रेसाइट। विश्व में पाया जाने वाला अधिकांश कोयला किस प्रकार का है? तो ये होता है बिटुमिनस, ठीक है, बिटुमिनस।
सबसे निम्न कोटि का कोयला कौन सा है? तो यह है पीट। कौन सा है? पीट। कोयले की कौन सी किस्म भूरा कोयला के नाम से जानी जाती है? तो भूरा कोयला कहते हैं दोस्तों लिग्नाइट को। सन अठारह सौ तिरासी में विश्व के किस देश में सर्वप्रथम जल विद्युत की स्थापना की गई? तो ये की गई थी फ्रांस में, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोयला किस प्रकार की चट्टान में पाया जाता है? तो ये अवसादी चट्टान में पाया जाता है। विश्व में कोयला का सर्वाधिक संचित भंडार किस देश में है? तो यह है संयुक्त राज्य अमेरिका में। संयुक्त राज्य अमेरिका का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कोयला क्षेत्र कौन सा है? तो इसका नाम है एपलेशियन क्षेत्र, ठीक है, एपलेशियन क्षेत्र। विश्व में कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो सबसे बड़ा उत्पादक देश है चीन। विश्व विख्यात डोनबास कोयला क्षेत्र किस देश में है? तो डोनबास कोयला क्षेत्र ये यूक्रेन में है। कहाँ? यूक्रेन में। कुजबास कोयला क्षेत्र किस देश में है? तो कुजबास कोयला क्षेत्र रूस में है। विश्व की सबसे बड़ी कोयले की खान बांकी किस देश में है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह है जिम्बाब्वे में। जो ऊर्जा पृथ्वी की सतह के नीचे संचित ऊर्जा को काम में ला सकती है उसे क्या कहा जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आंसर है इसका भूतापीय ऊर्जा, ठीक है। आप बार बार सुनते हैं भूतापीय ऊर्जा होती क्या है, तो एक तरह से देखिए परिभाषा दी रखी है यहाँ पर आपको, ठीक है, भूतापीय ऊर्जा की। दक्षिण पूर्वी एशिया का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक देश कौन है? तो इसका नाम है इंडोनेशिया, ठीक है। दक्षिण पूर्वी एशिया का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक है इंडोनेशिया। क्वेश्चन बन रहा है यहाँ पर एक, निम्नलिखित में से कहाँ विश्व का सबसे बड़ा प्रमाणित तेल भंडार है? आंसर है वेनेजुएला में। देखिए युक्ति ज्ञान आ गया। युक्ति ज्ञान क्या कह रहा है? भारतीय खान ब्यूरो द्वारा प्रकाशित इंडियन मिनरल ईयर बुक 2014 के अनुसार कच्चे तेल के सबसे बड़े प्रमाणित भंडार वेनेजुएला में हैं। निम्नलिखित देशों में से कौन सा एक यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक है? यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक है इनमें से कनाडा। यूरेनियम के सर्वाधिक भंडार कहाँ हैं? तो ये है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। यूरेनियम के सर्वाधिक भंडार कहाँ हैं? ऑस्ट्रेलिया में। विश्व में यूरेनियम के बृहद भंडार पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं ऑस्ट्रेलिया में। रूर बेसिन इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, देखिए रूर बेसिन कोयला उत्पादक क्षेत्र किस देश में स्थित है? तो ये जर्मनी में स्थित है। कहाँ पर? जर्मनी में। बाकू की प्रसिद्धि क्यों है, यानी कि बाकू क्षेत्र क्यों प्रसिद्ध है? तो ये पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। किस लिए? पेट्रोलियम के लिए।
प्रमुख उद्योग आइसोडोपेन, आइसोडोपेन शब्द का प्रयोग किया जाता है तो ये किया जाता है औद्योगिक स्थायी स्थायीकरण के लिए। उद्योग में स्थानीयकरण हेतु आइसोडोपेन शब्द का उपयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो ये किया था बेबर ने। उद्योग के स्थानीयकरण का प्रतिरूप किसने प्रतिपादित किया था? तो बेबर ने किया था। किसने? बेबर ने। संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे बड़ा लौह इस्पात उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? तो अमेरिका का सबसे बड़ा लौह लौह इस्पात उत्पादक क्षेत्र है पिट्सबर्ग। कौन सा है? पिट्सबर्ग क्षेत्र। विश्व के एक तिहाई से अधिक कच्चा इस्पात का उत्पादक उत्पादन प्राप्त होता है तो ये चीन से प्राप्त होता है। किस देश ने सर्वप्रथम कागज बनाना प्रारंभ किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर है चीन ने। कौन सा प्रमुख का, कागज उत्पादक देश है? आंसर है कनाडा। विश्व में अखबारी कागज का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो अखबारी कागज का सबसे बड़ा उत्पादक देश है कनाडा। वर्तमान समय में जूट उद्योग की दृष्टि से विश्व में प्रथम स्थान किसका है? तो आंसर है भारत। वर्तमान समय में जूट उद्योग का केंद्रीयकरण देखने को मिलता है तो ये मिलता है भारत बांग्लादेश में, ठीक है। विश्व का पहला जूट मिल कहाँ स्थापित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्कॉटलैंड के डुंडी में इसको स्थापित किया गया था। किसको? पहला जूट मिल। विश्व में सबसे अधिक लुगदी का उत्पादन कहाँ होता है? तो ये कनाडा में होता है। वर्तमान समय में सूती वस्त्र के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान किस देश का है? तो यह है चीन देश का। किस नगर को चीन का मैनचेस्टर कहते हैं? तो देखिए चीन का मैनचेस्टर कहा जाता है शंघाई को। भारत का सबसे बड़ा एवं संगठित उद्योग कौन माना जाता है? आंसर है सूती वस्त्र उद्योग। किस देश का सूती वस्त्र उद्योग पूर्ण रूप से आयातित कपास पर निर्भर है? तो यह है जापान का। किसका? जापान का। जापान का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? तो जापान का मैनचेस्टर कहते हैं ओसाका शहर को। विश्व में रेशमी वस्त्र का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? आंसर है चीन। जहाज निर्माण की दृष्टि से कौन सा देश विश्व में प्रथम स्थान रखता है? तो यह है जापान। वायुयान निर्माण में अग्रणी देश कौन है? तो वायुयान निर्माण में अग्रणीय देश है संयुक्त राज्य अमेरिका। ऑटोमोबाइल उद्योग की दृष्टि से किस देश का विश्व में अग्रणी स्थान है? आंसर है जापान। ढाका प्राचीन काल में किसके लिए प्रसिद्ध था? तो ढाका प्राचीन काल में मलमल के लिए प्रसिद्ध था। किसके लिए? मलमल के लिए।
तेल शोधन उद्योग में विश्व का कौन सा देश अग्रणी स्थान रखता है? तो यह है अमेरिका। विश्व में सर्वाधिक तेल शोधक कारखाने किस देश में हैं? आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका में। ब्यूनस आयरस किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ब्यूनस आयरस डेयरी पदार्थ और मांस के लिए प्रसिद्ध है। विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है हमारा देश भारत। जापान विश्व के अग्रणी उद्योग देशों में से एक है क्योंकि, इसलिए है क्योंकि उसके पास उच्च तकनीक क्षमता है। किस देश में बाजार आधारित लोह एवं इस्पात के कारखाने पाए जाते हैं? तो ये जापान में पाए जाते हैं। कहाँ पर? जापान में। खनिज। एशिया का सबसे बड़ा लोह इस्पात उत्पादक देश कौन सा है? राइट आंसर है जापान। कौन सा देश बड़ी मात्रा में लोह अयस्क का आयात करता है? आंसर रहेगा जापान। विश्व में बॉक्साइट का सर्वाधिक संचित भंडार कहाँ पाया जाता है? तो बॉक्साइट का सर्वाधिक संचित भंडार ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। यूक्रेन स्थित निकोपाल किस खनिज के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो यह है आपके मैग्नीज के लिए। अफ्रीका महाद्वीप में सबसे बड़ा तांबा उत्पादक देश कौन है? Right answer Zambia. संसार में तांबा का अग्रणी उत्पादक है। राइट आंसर है अमेरिका। कौन है? अमेरिका। कौन सा देश तांबे का मुख्य निर्यातक है? निर्यातक की बात कर रहा है तांबे की, तो यह है जाम्बिया। विश्व का सर्वाधिक स्वर्ण उत्पादक देश कौन सा है? राइट आंसर दक्षिण अफ्रीका। ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्ली किसके लिए विख्यात है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कालगुर्ली ये स्वर्ण उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। जोहानसबर्ग किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सोने की खान के लिए प्रसिद्ध है जोहानसबर्ग, ये दक्षिण अफ्रीका में है। संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे बड़ी स्वर्ण उत्खनन खान होम स्टैक किस राज्य में स्थित है? तो द डकोटा में स्थित है, द डकोटा में। विश्व के विशालतम स्वर्ण क्षेत्र दक्षिण अफ्रीका की कौन सी पर्वत श्रेणी में अवस्थित है? तो ये है बिट बाटर्सरैंड में। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो चांदी का उत्पादक देश है मैक्सिको। हीरा व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है, तो हीरा व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है एंटवर्प। क्या नाम है इसका? एंटवर्प। हीरे के उत्पादन में किस महाद्वीप का एक अधिकार है? तो यह है अफ्रीका का। आभूषण में प्रयोग, आभूषण में प्रयोग किए जाने वाले हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो राइट आंसर है दक्षिण अफ्रीका। औद्योगिक हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो औद्योगिक हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश है जायरे।
दक्षिण अफ्रीका में स्थित किम्बरले किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये किम्बरले हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है। संयुक्त राज्य अमेरिका की किस पहाड़ी को पृथ्वी की सबसे धनी पहाड़ी कहा जाता है? तो यह है बूटे पहाड़ी, ठीक है, बूटे पहाड़ी। विश्व का कौन सा देश टिन का सर्वाधिक उत्पादक करता है? तो टिन का सर्वाधिक उत्पादन करता है मलेशिया। विश्व में कौन सा देश टिन का सर्वाधिक निर्यात करता है? तो ये भी दोस्तों कौन है? मलेशिया। विश्व का सबसे बड़ा कोबाल्ट उत्पादक देश कौन है? तो ये है आपका जायरे। निकेल का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो निकेल का सबसे अधिक उत्पादन होता है कनाडा में। विश्व में निकेल का सबसे बड़ा निर्यातक कौन है? तो निर्यातक भी कनाडा ही है। कनाडा का कौन सा क्षेत्र निकेल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा इसका नाम है सडबरी क्षेत्र, सडबरी क्षेत्र। कौन सा खनिज काला सीसा या फिर प्लेमंगो, प्लेमेंगो के नाम से प्रसिद्ध है? तो इसको बोलते हैं ग्रेफाइट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। सिलिकॉन घाटी अवस्थित है, तो सिलिकॉन घाटी कैलिफोर्निया में है। खनिज पदार्थों की दृष्टि से भारत का कौन सा क्षेत्र अधिक समृद्ध है? तो इसका नाम है छोटा नागपुर का पठार, ठीक है, छोटा नागपुर का पठार। संसार में टाइटेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो टाइटेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है रूस देश। किसे जुड़वा खनिज कहा जाता है? तो सीसा और जस्ता को जुड़वा खनिज कहते हैं। जोहान्सबर्ग विख्यात है, तो जोहान्सबर्ग ये स्वर्ण खनन के लिए प्रसिद्ध है और दक्षिण अफ्रीका में पड़ता है। किम्बरले ये भी दक्षिण अफ्रीका में है। पूछ रहा है किम्बरले क्यों प्रसिद्ध है? तो हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है। डोनबास क्षेत्र प्रसिद्ध है, तो डोनबास क्षेत्र कोयले के लिए प्रसिद्ध है। किस देश को यूरेनियम सिटी स्थापित करने का श्रेय दिया जाता है? आंसर है कनाडा को। किसके पास दुनिया का सबसे बड़ा यूरेनियम भंडार है? राइट आंसर कनाडा के पास। दक्षिण अमेरिका में खनिजों का भंडार जो क्षेत्र है वह है, तो उसका नाम है ब्राजील का पठार। क्या नाम है? ब्राजील का पठार। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया। कूलगार्डी ऑस्ट्रेलिया की जिस प्रांत में स्थित है वह है, तो इसको तो ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में है। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है मैक्सिको। मैक्सिको सबसे बड़ा उत्पादक देश है, तो यह है चांदी का। बॉक्साइट किसकी कच्ची धातु है? तो बॉक्साइट एल्युमिनियम की कच्ची धातु है। क्या क्वेश्चन आता है ना कि बॉक्साइट किसका अयस्क है? तो एल्युमिनियम का अयस्क है, ठीक है। इसी प्रकार क्वेश्चन बनाया है, बॉक्साइट किसकी कच्ची धातु है? तो ये एल्युमिनियम की है। निम्नलिखित में से कहाँ विश्व का सबसे बड़ा प्रमाणित तेल भंडार है? तो यह है वेनेजुएला में। कौन सा देश हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है रूस, ठीक है। कौन है? रूस। कृषि एवं पशुपालन।
कृषि किस प्रकार की मानवीय आर्थिक क्रिया है? तो यह है प्राथमिक। सर्वप्रथम कृषि प्रदेशों का विश्व वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? तो ये क्या था? डी हिंटल हिंटलसी ने। विश्व के कृषि प्रदेशों का सर्वाधिक मान्य सीमांकन है, तो यह है डी हिटलसी का। विश्व के संपूर्ण धरातलीय क्षेत्र का कितना प्रतिशत भाग कृषि योग्य है? तो यह है ग्यारह परसेंट। बॉन थ्यूनेन ने अपना कृषि अवस्थिति सिद्धांत किस वर्ष दिया था? तो ये दिया था 1826 में। बान थ्यूनेन ने अपने कृषि अवस्थिति सिद्धांत में केंद्र के चारों ओर कितनी पेटियों की संख्या बताई है? तो ये बताई गई छह। बान थ्यूनेन का कृषि अवस्थिति सिद्धांत किस पर आधारित है? तो ये तुलनात्मक लाभ पर आधारित है। विश्व का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक देश कौन है? तो विश्व का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक देश है चीन। विश्व में गेहूं का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन है? तो यह है अर्जेंटीना। गेहूं की कृषि का आदर्श तापमान कितना है? तो 15 से 20 डिग्री। बसंतकालीन गेहूं की खेती कहाँ की जाती है? तो ये की जाती है रूस एवं कनाडा में। कहाँ पर? रूस एवं कनाडा में। संसार में सिंचाई का सर्वाधिक उपयोग किस फसल के लिए की कृषि में होता है? तो ये होता है गेहूं में। कौन सा देश विश्व में चावल का सबसे अधिक उत्पादन करता है? आंसर है चीन। विश्व में चावल के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल किस देश का है? तो राइट आंसर है भारत। किसे मक्का का जन्मदाता माना जाता है? तो मध्य अमेरिका को मक्का का जन्मदाता माना जाता है। किस देश में गन्ने की प्रति हेक्टेयर उपज विश्व में सर्वाधिक है? तो यह है क्यूबा में। मक्का उत्पादक देशों का अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए सबसे पहले यूएसए, फिर चीन, ब्राजील और लास्ट में मैक्सिको। विश्व में मक्का की पेटी किस देश में पाई जाती है? तो मक्का की पेटी कॉर्न बेल्ट ये पाई जाती है यूएसए में। कहाँ पर? यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में। विश्व में चुकंदर के दो सबसे बड़े उत्पादक हैं, तो टर्की और यूक्रेन चुकंदर के दो सबसे बड़े उत्पादक हैं। विश्व में सोयाबीन के सर्वाधिक महत्वपूर्ण उत्पादक देश कौन है? तो पहला है अमेरिका, फिर है ब्राजील, इसके बाद अर्जेंटीना, चीन। विश्व में नारियल का सबसे अधिक उत्पादन कौन करता है? तो ये करता है इंडोनेशिया। विश्व का सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश कौन है? राइट आंसर है चीन। युक्ति ज्ञान क्या कह रहा है? संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ के अद्यतन आंकड़ों पर आधारित वर्ष 2010 के लिए, ठीक है, चाय के पौधे उगाने की डेपाग विधि विकसित हुई थी, तो ये फिलीपींस में हुई थी। कहाँ पर? फिलीपींस में।
विश्व प्रसिद्ध उलंग किस किस्म की चाय किस देश में पैदा होती है? तो ताइवान में पैदा होती है। कहावा के उत्पादन के आधार पर देशों का सही अवरोही क्रम क्या है? कहावा का मतलब है कॉफ़ी, ठीक है। तो देखिए ब्राजील, कोलंबिया, इंडोनेशिया और आइवरी कोस्ट। मोचा कहावा जहां उगाई जाती है वह है, तो यह देश आपका यमन। विश्व में कहावा के दो अग्रगण्य उत्पादक हैं, तो पहला है ब्राजील, दूसरा है कोलंबिया। विश्व की कहावा की मंडी के नाम से प्रसिद्ध है, तो यह है Sao Polo, sorry Sao Paulo, Sao Paulo. निम्नलिखित में से कौन सा देश गेहूं और चावल दोनों का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो यह है चीन। विश्व का लगभग एक तिहाई प्राकृतिक रबर का उत्पादन होता है, तो ये होता है थाईलैंड में। कहाँ पर? थाईलैंड में। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ कट रहा है लेकिन आप इसको ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन क्या कह रहा है? सूची एक और दो को सम्मिलित कीजिए, सूचियों के आधार पर सही उत्तर का कूट आपको बिठाना है। तो देखिए पहले हम इसका आंसर बताता हूँ आपको। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। मिलाते हैं तो पहले पर ए पर है रबर, रबर यह है मलेशिया में सब इसका क्षेत्र उत्पादन का सबसे अधिक। दूसरे पर है दोस्तों कहावा, तो ये जाएगा आपका कोलंबिया पे, ठीक है, तीन नंबर पर। फिर है सी पर जैतून, जैतून जाएगा आपका दो नंबर पर इटली में। फिर है आपका चार नंबर गन्ना, गन्ना जाएगा मॉरिशस में, कहाँ पर? मॉरिशस में, ठीक है। क्षेत्र थे ये, कूट मिलाना था आपको यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेट्रोन कोलोन प्रथा, जिसमें कहावा के पुराने बगानों को काटकर नए बगान लगाने में खर्च कम पड़ता है, किस देश में प्रचलित है? तो ये ब्राजील में है। ब्राजील में कहावा का अधिक उत्पादन होने का प्रमुख कारण क्या है? तो ये टेरारोसा मृदा है इसका कारण। कौन सा बंदरगाह कॉफी पत्तन के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉफी पत्तन, तो ये सेंटोसा पत्तन है जो कि कॉफी पत्तन के नाम से जाना जाता है। विश्व में सबसे उत्तम स्वाद वाला कहवा किसे माना गया है? तो यह है मोचा कहवा। विश्व में कोको उत्पादक देशों का सही अवरोही क्रम क्या है? तो पहले आता है आइवरी कोस्ट, इसके बाद ब्राजील, घाना, फिर नाइजीरिया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। विश्व में लंबी रेशे की कपास के प्रमुख उत्पादक देश कौन है? तो लंबी रेशे की कपास के प्रमुख उत्पादक उत्पादक देश है यूएसए और एवं मिस्र, ठीक है।
विश्व में कपास का उत्पादन करने वाले प्रमुख देशों का उत्पादन के आधार पर सही अवरोही क्रम बताइए। तो देखिए, पहले आता है चीन, अमेरिका, CIS एवं भारत। विश्व में लंबे रेशे के कपास का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक देश कौन है? तो यह है अमेरिका। विश्व में कपास का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन है? राइट आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका। जूट उत्पादक देशों का सही अवरोही क्रम क्या है? आंसर है पहले आएगा बांग्लादेश, फिर भारत, फिर चीन। जूट उत्पादक देशों में सबसे अधिक प्रति हेक्टेयर जूट का उत्पादन किस देश में होता है? राइट आंसर है बांग्लादेश में। विश्व का सर्वाधिक जूट उत्पादक क्षेत्र है तो यह है गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टाई मैदान। रेशम के उत्पादन हेतु व्यापारिक स्तर पर रेशम के कीड़ों का पालन क्या कहलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको बोलते हैं सेरीकल्चर। सर्वाधिक रबड़ की खेती होती है तो ये होती है अमेजन और जेरे बेसिन में। विश्व में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक है तो यह है थाईलैंड। विश्व में संश्लेष संश्लेषित या फिर सिंथेटिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो यह है अमेरिका। विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? राइट आंसर है चीन। विश्व में तंबाकू का उत्पादन करने वाले प्रमुख देशों का उत्पादन के आधार पर सही अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए, अवरोही क्रम है इनका, पहले आएगा चीन, फिर अमेरिका, इसके बाद भारत, फिर ब्राजील। उच्च कोटि की मादकता मादकता वाली सुगंध से परिपूर्ण ओरिएंटल किस्म की तंबाकू का विश्व में सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो ये होता है तुर्की में। विश्व में इलायची का सबसे प्रमुख उत्पादक देश कौन है? आंसर है ग्वाटेमाला। विश्व में अफीम का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? तो ये होता है अफगानिस्तान में। विश्व में सर्वाधिक आलू कहाँ पैदा होता है? तो सबसे ज़्यादा आलू होता है रूस में। विश्व में अंगूर का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन है? आंसर है इटली। किसको कृषि क्षेत्र में हरित क्रांति का जन्मदाता कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हरित क्रांति के जनक हैं नॉर्मन ई बोरलॉन्ग। विश्व की बात कर रहा है, ठीक है। मूंगफली कहाँ की प्रमुख फसल है? तो ये जाम्बिया की प्रमुख फसल है मूंगफली, ठीक है। विश्व में केले का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, राइट आंसर है भारत। विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक है यानी कि दूध का, तो ये भारत है। विश्व में ऊन का सर्वाधिक उत्पादक करने वाला देश कौन है? तो राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया। विश्व का सबसे बड़ा लौंग उत्पादक देश कौन है? राइट आंसर है जंजीबार।
मूंगफली का मूल स्थान है, तो मूंगफली का मूल स्थान है ब्राजील। कौन सा देश गेहूं और चावल दोनों का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है? राइट आंसर है चीन। भारत में सर्वश्रेष्ठ उत्पादक और एवं उपभोक्ता है, तो आंसर है चाय का। दुग्ध के अग्रणी उत्पादक उत्पादकों का सही अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए दूध में सबसे पहले आता है भारत, फिर चीन, उसके बाद अमेरिका, फिर रूस। स्थानांतरण स्थानांतरणीयशील कृषि की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ हुई? तो ये हुई थी थाईलैंड से। झूम है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, झूम है तो झूम एक कृषि यानी खेती का एक तरीका है या एक प्रकार है। थाईलैंड में की जाने वाली स्थानांतरीय कृषि को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको बोलते हैं तमराई। वियतनाम एवं लाओस की जाने वाली स्थानांतरीय कृषि को क्या कहा जाता है? आंसर है रे। ट्रक फार्मिंग का अभिप्राय क्या है? तो बागवानी कृषि से है ये संबंधित। विश्व में बागवानी कृषि का सर्वाधिक विकास कहाँ हुआ है? तो ये हुआ दक्षिणी पूर्वी एशिया में। झूम कृषि कहाँ पर की जाती है? ये उत्तर पूर्व भारत में की जाती है झूम खेती। विश्व में किस प्रकार की कृषि का सर्वाधिक प्रचलन है? तो यह है स्थानबद्ध कृषि का, ठीक है, स्थानबद्ध कृषि। सर्वाधिक संघन सघन खेती प्रचलित है, तो यह है जापान में। मिली जुली खेती से क्या तात्पर्य है? तो पशुपालन और कृषि साथ साथ करना मिली जुली खेती से तात्पर्य होता है। रेशम के उत्पादन हेतु व्यापारिक स्तर पर रेशम के कीड़ों का पाला जाना क्या कहलाता है? तो इसको सेरीकल्चर कहते हैं। व्यापारिक उद्देश्यों की पूर्ति हेतु समुद्री जीवों के उत्पादन की क्रिया क्या कहलाती है? तो उसको बोला जाता है मैरीकल्चर, ठीक है। व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली मछली पालन की क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको पिसीकल्चर बोला जाता है। क्या बोलते हैं? पिसीकल्चर। वनों के संरक्षण एवं संवर्धन से संबंधित क्रिया क्या कहलाती है? तो सिल्वीकल्चर बोला जाता है इसको। व्यापारिक स्तर पर की जाने वाले फूलों की कृषि को क्या कहते हैं? तो फूलों की कृषि को कहते हैं फ्लोरिकल्चर। व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली विभिन्न प्रकार के फलों का उत्पादन क्या कहलाता है? तो इसको हार्टिकल्चर कहते हैं। व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन हेतु किए जाने वाले मधुमक्खी या मोन पालन को का कार्य कहलाता है, तो मधुमक्खी पालन को कहते हैं एपीकल्चर। जमीन पर फैलने वाली सब्जियों की व्यापारिक कृषि कहलाती है, तो उसको ओलेरीकल्चर कहते हैं। क्या बोलते हैं भाई? ओलेरीकल्चर। सेरीकल्चर का संबंध है, क्वेश्चन है सेरीकल्चर का संबंध है, तो रेशम कीट से है। मूंगफली निम्नलिखित में से कहाँ की प्रमुख फसल है? तो यह है गैम्बिया की। कहाँ की? गैम्बिया की। दुग्ध उत्पादन में पहला स्थान किसका है? तो दुग्ध उत्पादन में दुग्ध उत्पादन में पहला स्थान है दोस्तों अपने देश भारत का।
मत्स्य मत्स्यन किस प्रकार की आर्थिक क्रिया है? तो यह है प्राथमिक। व्यापारिक रूप से मत्स्य पालन का व्यवसाय क्या कहलाता है? तो इसको पिसीकल्चर कहते हैं। नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो मत्स्य पालन यानी कि मछली पालन से। मछलियों का सबसे अधिक केंद्रीयकरण छिछले तटीय जल में पाया जाता है क्योंकि इन भागों में सहयोगी कारक होते हैं, तो अत्यधिक प्लैंकटन होते हैं ये। मत्स्य उद्योग की दृष्टि से कौन सा देश महत्वपूर्ण है? तो इसका नाम है नॉर्वे, ठीक है, नॉर्वे। विश्व का बृहत्तम मत्स्य आहरण क्षेत्र है, तो इसको ये क्षेत्र है ग्रैंड बैंक। प्रसिद्ध मत्स्य क्षेत्र ग्रैंड बैंक स्थित है, तो ये अटलांटिक महासागर में है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन ये। विश्व का सबसे प्रमुख मत्स्य क्षेत्र डोंगर बैंक कहाँ स्थित है? तो ये उत्तरी सागर में है। विश्व में स्वच्छ जल की मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? राइट आंसर है चीन। परिवहन, विश्व में सबसे अधिक सड़कों का विस्तृत जाल किस देश में पाया जाता है? आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका। भारतीय सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? आंसर है दूसरा। विश्व की सबसे लंबी सड़क कौन सी है? तो यह है पैन अमेरिकन महामार्ग। विश्व के किस देश में प्रथम रेल मार्ग निर्माण हुआ? आंसर है ब्रिटेन में। विश्व में सबसे पहले रेल मार्ग कहाँ बनाया गया? तो ये उत्तरी पूर्वी इंग्लैंड में कोयला खानों और न्यू कैसल के मध्य बनाया गया था। एशिया के किस देश में सर्वाधिक लंबा रेल मार्ग है? तो यह है भारत में। संसार में संसार में रेलों का सबसे बड़ा जाल कौन सा जाल वाला देश कौन है? तो यह है यूएसए। विश्व में प्रथम रेलगाड़ी कब चली? तो ये चली 1825 ईस्वी में। विश्व में सड़क मार्ग की लंबाई की दृष्टि से प्रथम तीन देशों का अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए पहले आता है अमेरिका, फिर भारत, इसके बाद ब्राजील। विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? तो यह है ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो यह है नौ हज़ार तीन सौ तैंतीस, तीन सौ बत्तीस kilometre, sorry. Trans Siberian rail मार्ग कहाँ से कहाँ तक है? तो ये लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टक तक है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। विश्व का सबसे व्यस्त समुद्री रास्ता कौन सा है? तो सबसे व्यस्त समुद्री रास्ता है उत्तरी अटलांटिक महासागर। सुएज नहर जलमार्ग के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो यह है, यह नहर भूमध्य सागर को फारस की खाड़ी से जोड़ती है, यह असत्य है। संसार की सबसे बड़ी पोत वाहक नहर है, तो यह है सुएज नहर। संसार की सबसे बड़ी जहाजरानी नहर है, तो यह है सुएज नहर। विश्व का सबसे व्यस्त और महत्वपूर्ण अंतःस्थलीय जलमार्ग कौन सा है? तो ये है आपका उत्तरी अमेरिका का महान झील मार्ग।
वर्तमान समय में पनामा नहर पर किस देश का नियंत्रण है? आंसर है पनामा का। प्राचीनतम अंतर्राष्ट्रीय एयरलाइन है तो यह है डच के एल के एल एम। देखिए यहाँ पर एक कथन आ रहा है, कथन है संसार में उत्तरी अटलांटिक नौ परिवहन मार्ग सबसे अधिक व्यस्त मार्ग है। कारण है वह संसार के दो मुख्य औद्योगिक क्षेत्रों को जोड़ता है। अब आपको उपयुक्त वाक्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथन को देखना है, ठीक है। अब देखिए आंसर आप लगा सकते हैं, आप वीडियो को रोककर भी आंसर लगा सकते हैं। सही आंसर इसका ऑप्शन ए, ठीक है। सही आंसर क्या है? ऑप्शन ए, यानी कि ए और आर दोनों ही सही हैं तथा आर ए का सही व्याख्या करता है। किस देश में दुनिया का सबसे लंबा बुलेट ट्रेन जाल है? तो ये है आपका चीन देश में। सीकॉन नामक विश्व की सबसे लंबी रेल सड़क सुरंग कहाँ स्थित है? तो ये जापान में है। कहाँ पर? जापान में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। जनसंख्या, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाले देशों का अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए सबसे पहले आता है चीन, उसके बाद भारत, फिर अमेरिका, इसके बाद इंडोनेशिया। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 11 जुलाई को। अफ्रीका महाद्वीप में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन है? तो यह है नाइजीरिया। जनसंख्या का सबसे कम भार कहाँ पाया जाता है? तो यह पाया जाता है ओशनिया में। जनसंख्या का सर्वाधिक भार कहाँ पाया जाता है? तो ये एशिया में पाया जाता है। विश्व के किस महाद्वीप में आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है? तो यह है अफ्रीका में। कहाँ पर? अफ्रीका में। एशिया महाद्वीप में विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? तो ये करती है पचपन परसेंट। सर्वाधिक प्रवासी जनसंख्या कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है संयुक्त राज्य अमेरिका व कनाडा में। संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार विश्व की जनसंख्या छः अरब हुई। कब हुई ये? ये हुई बारह अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे को। विश्व के किस देश में मुसलमानों की सर्वाधिक संख्या है? तो मुसलमानों की सर्वाधिक संख्या है इंडोनेशिया में। जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको हिंट बुलाया जाता है जननांकिकी, ठीक है, जननांकिकी। कुल जनसंख्या को उपलब्ध कृषि योग्य भू भूमि के क्षेत्रफल से विभाजित करने पर मिलता है, तो ये मिलता है कृषि घनत्व। किस देश की लगभग 97 प्रतिशत जनसंख्या उसके लगभग तीन प्रतिशत भूभाग पर निवास करती है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आंसर है इसका ऑस्ट्रेलिया। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला द्वीप कौन सा है? तो यह है जावा द्वीप।
किस दक्षिण एशियाई देश में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है? तो यह है भारत। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला महाद्वीप है तो यह है एशिया। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला महाद्वीप कौन सा है? तो यह है ऑस्ट्रेलिया। माल्थस के अनुसार जनसंख्या कितने वर्षों में दुगनी हो जाती है? तो ये 25 वर्षों में दुगनी हो जाती है। किस देश में जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक है? आंसर है बांग्लादेश। किस प्रजाति के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? तो यह है मंगोलॉइड, ठीक है। मानव जातियों के वर्गीकरण के लिए किस कसौटी का प्रयोग नहीं किया गया, किया जाता है? आंसर है कान का। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश है सिंगापुर। अनुकूलतम जनसंख्या के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? आंसर है डाल्टन ने। जन जनसांख्यिकी संक्रमण सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? आंसर है नोटे स्टीन ने। थॉम्पसन तथा नोटे स्टीन ने जनांकिकी संक्रमण की कितनी अवस्थाओं के होने का सुझाव दिया है? तो इन्होंने तीन सुझाव दिए। जनांकिकी संक्रमण की कौन सी अवस्था जनांकिकी विस्फोटक वृद्धि की स्थिति पैदा करती है? तो यह है द्वितीय। भारत एवं चीन वर्तमान में जनांकिकी संक्रमण की किस अवस्था से गुजर रहे हैं? तो ये तीसरी अवस्था से गुजर रहे हैं। किस विद्वान ने प्राकृतिक नियमों के आधार पर जनसंख्या सिद्धांत का प्रतिपादन किया? आंसर है माल्थस। एशिया में मृत्यु मातृ मृत्यु दर उच्चतम है तो यह है बांग्लादेश में। विश्व में प्रथम बार व्यवस्थित जनगणना का श्रेय किस देश को दिया जाता है? तो ये दिया जाता है स्वीडन देश को। मानव विकास सूचकांक जारी कौन करता है? तो ये करता है यूएनडीपी द्वारा। जनसंख्या के घटते हुए क्रम में चीन और भारत के बाद कौन से दो देश आते हैं? तो देखिए, चीन भारत के बाद आते हैं अमेरिका और इंडोनेशिया। दक्षिण एशियाई देशों में किस देश की अधिकतम जनसंख्या घनत्व है? आंसर है भारत। सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप कौन सा है? तो यह है यूरोप। कौन सा है? यूरोप। कौन सा देश दक्षिण एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश है? तो यह है पाकिस्तान। एक अनुमान के अनुसार विश्व की 70 प्रतिशत आबादी जिस वर्ष तक नगरों में सिमट जाएगी वह है, तो आंसर है 2050 तक। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आंसर है ऑप्शन बी, बंतु सहारा। ऋतु प्रवास शब्द किसके लिए उपयोग होता है? तो ये मानव व उनके पशुओं का मौसमी स्थानांतरण घाटी से पर्वत की ओर व पर्वत से घाटी की ओर को इंगित करता है।
विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले दस देशों में एशिया में है, तो एशिया में है छः। किस प्रजाति के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? तो यह है काकेशियाई। जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत जिस महाद्वीप के देशों में देखा गया वह है वह कौन सा है? तो ये है आपका एशिया। सार्क देशों में सबसे घना आबाद देश कौन सा है? आंसर है बांग्लादेश। किस देश ने सरकारी तौर पर परिवार नियोजन कार्यक्रम को सर्वप्रथम अपनाया? आंसर है भारत। कौन सा पश्चिम एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश है? तो पश्चिम एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश है कुवैत। कौन सा है? कुवैत। जनजातियां। एनू जनजाति कहाँ पाई जाती है? इंपॉर्टेंट है, एनू जनजाति जापान में पाई जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, माओरी जनजाति का निवास क्षेत्र कहाँ है? तो यह है न्यूजीलैंड। सेमांग जनजाति का निवास कहाँ है? राइट आंसर है मलेशिया। न्यूजीलैंड के मूल निवासियों को किस नाम से जाना जाता है? आंसर है माओरी। अफ्रीदिस जनजाति का निवास क्षेत्र है तो यह है पाकिस्तान। एस्किमो लोगों का ग्रीष्मकालीन निवास गृह क्या कहलाता है? आंसर है ट्यूपिक। एस्किमो निवासी हैं तो यह है कनाडा के। कहाँ के? कनाडा के। शिकार के लिए हारपुन का प्रयोग कौन सी जनजाति करती है? तो ये करते हैं एस्किमो। एस्किमो लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है? आंसर है आखेट व मत्स्य। बुशमैन का संबंध है तो यह है कालाहारी मरुस्थल से। किस जनजाति के लोग सर्वभक्षी की श्रेणी में आते हैं? तो यह है बुशमैन। खिरगिज एक घुमक्कड़ जनजाति है तो यह है मध्य एशिया की। किस जनजाति का संबंध भूमध्य रेखीय प्रदेश से नहीं है? तो इसका आंसर है खिरगिज। मध्य एशिया के स्टेपी क्षेत्र में खिरगिज, कालमुख तथा कजाक लोगों द्वारा बनाए गए पशुओं की खाल के अस्थायी तंबू को क्या कहते हैं? तो इसको युर्त बोला जाता है। क्या? युर्त। कौन सी जनजाति वृक्षों पर निवास करती है? तो इसका नाम है सक्काई। किस प्रदेश में पिग्मी निवासी पाए जाते हैं? तो ये विषुवत रेखीय वन क्षेत्र में पाए जाते हैं। श्रीलंका में रहने वाले पिग्मी को किस नाम से जाना जाता है? तो बेद्दा कहते हैं इस जनजाति को, बेद्दा। विश्व के किस महाद्वीप में आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है? आंसर है अफ्रीका। युर्त युर्त किस जनजाति का घर है? तो यह है खिरगिज जनजाति का। पिग्मी जनजाति है तो यह है अफ्रीका की। अफ्रीका की मूलभूत जनजाति पिग्मी किस नदी घाटी में पाई जाती है? तो ये कांगो नदी घाटी में पाई जाती है।
प्रादेशिक प्रदेश। प्रादेशिक प्रदेशों को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है तो यह है जलवायु। विश्व को प्राकृतिक प्रदेशों में बांटने का प्रथम प्रयास किसने किया? तो ये हर्बर्टसन ने किया था। हर्बर्टसन के प्राकृतिक प्रदेशों के विभाजन का आधार था तो यह है जलवायु। किसी प्राकृतिक प्रदेश में समरूपता होती है तो यहाँ पर जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की सम, समरूपता होती है। सामान्यतः विश्व को कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है? आंसर है बारह। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस प्राकृतिक प्रदेश को आलस्य का आलस्य का प्रदेश कहा कहा जाता है? आंसर है विषुवतीय प्रदेश। विषुवतीय प्रदेश को अन्य किस नाम से जाना जाता है? आंसर है क्षीण कारक प्रदेश के नाम से। कौन सा प्राकृतिक प्रदेश सिनकोना के उत्पादन की दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान रखता है? तो यह है विषुवतीय प्रदेश। किस प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है? आंसर है विषुवतीय प्रदेश। रबर किस प्राकृतिक प्रदेश की उपज है? तो यह है विषुवतीय प्रदेश की। किस प्राकृतिक प्रदेश को गर्म पेटी के रूप में जाना जाता है? तो गर्म पेटी के रूप में जाना जाता है विषुवतीय प्रदेश को। किस प्राकृतिक प्रदेश में वनस्पति की सर्वाधिक विविधता देखने को मिलती है? तो यह है आपका आंसर विषुवतीय प्रदेश में। सागवान तथा सखुआ किस प्राकृतिक प्राकृतिक प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख पेड़ हैं? तो ये मानसूनी प्रदेश में पाए जाते हैं। कौन सा प्राकृतिक प्रदेश विकसित प्रदेश के नाम से जाना जाता है? तो विकसित प्रदेश के नाम से जाना जाता है भूमध्य सागरीय प्रदेश। कौन सा प्राकृतिक प्रदेश फलों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? आंसर है भूमध्य सागर। अभ्यंतरिक प्रकार का मौसम पाया जाता है तो ये कैलिफोर्निया में पाया जाता है। भूमध्य सागरीय क्षेत्र किसकी खेती में विशेषता रखता है? आंसर है नींबू कुल के फल। किस प्राकृतिक प्रदेश को विश्व का चिड़ियाघर के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व का चिड़ियाघर कहते हैं सवाना प्रदेश को। किस प्राकृतिक प्रदेश को प्रयास का प्रदेश या परिश्रम का प्रदेश कहा जाता है? आंसर है पश्चिमी यूरोप प्रदेश को। कौन सा एक विश्व का ब्रेड बास्केट यानी कि रोटी का डलिया कहा जाता है? तो शीतोष्ण घास का प्रदेश रोटी की डलिया कहा जाता है। मूल घाटी कहाँ स्थित है? तो मूल घाटी कैलिफोर्निया में स्थित है। अब देखिए कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट घास के मैदान दिए गए हैं स्लाइड में, इन्हें एक बार देख लेते हैं। कनाडा में है दोस्तों प्रेरी घास का मैदान, ऑस्ट्रेलिया में है डाउन्स घास का मैदान, अर्जेंटीना में है पंपास घास का मैदान है ये भी, दक्षिण अफ्रीका में है बेल्ड, उत्तरी अमेरिका में है स्टेपी और अफ्रीका, उत्तर मध्य अफ्रीका में है सवाना, श्रीलंका में है पटाना घास का घास का मैदान, जबकि वेनेजुएला में है लानोज। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन।
विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल किस प्राकृतिक प्रदेश में स्थित है? तो यह है उष्ण मरुस्थलीय प्रदेश में। किस प्राकृतिक प्रदेश में गर्मी की ऋतु में सूर्य कभी अस्त नहीं होता है? तो यह है टुंड्रा प्रदेश। किस प्राकृतिक प्रदेश को शीत मरुस्थल कहा जाता है? आंसर है टुंड्रा प्रदेश को। मानचित्र पर अंकित रेखाएं। समुद्र के अंदर समान गहराई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा कहलाती है, तो इसको आइसोबाथ कहते हैं। सूर्य तप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसको आइसोहेल कहा जाता है। समान हिमपात वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसको बोलते हैं आइसोनिफ। क्या? आइसोनिफ। मानचित्र पर बनाई गई वे रेखाएं जो समुद्र से बराबर ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाती हैं क्या कहलाती हैं? तो इसको कंटूर लाइन कहते हैं। क्या? कंटूर लाइन कहते हैं। समान वर्षा वाले क्षेत्र को जोड़ने वाली रेखा कही जाती है, तो आइसोहाइट कहा जाता है इसको। समान जनसंख्या घनत्व वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखाएं हैं, तो ये है आइसोपाइनिक। महासागरीय एवं सागरीय भागों में लवणता की समान मात्रा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो इसको आइसोहेलाइन कहा जाता है। समान मेगाक्षत्रा को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? आंसर है आइसोनेफ। आइसोनेफ। समान चुंबकीय झुकाव वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसको कहा जाता है आइसोगोनल। एक ही तापमान वाले स्थानों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? तो इसको कहा जाता है आइसोथर्म। आइसोबार मानचित्र पर उन स्थानों को दर्शाने के लिए खींची गई रेखा है जहां पर एक जैसा वायुमंडलीय दाब है। आइसोहेल रेखाएं द्वारा क्या प्रदर्शित होता है? तो आंसर है समान धूप। क्या? समान धूप। एक ही समय में कंपन करने वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखाएं की श्रृंखला कहलाती है, तो इसको बोलते हैं आइसोसिस्मल लाइंस। एक समान समय में तूफान आने वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसको बोला जाता है आइसोब्रांट। महासागर व सागर की लव, लवणीय लवणीयता को मानचित्र पर प्रदर्शित करने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इन्हें कहते हैं आइसोहेलाइन। आइसोबाथ रेखाएं प्रदर्शित करती हैं, तो ये समुद्र तल के समान गहराई वाले क्षेत्र को प्रदर्शित करती हैं। मानचित्र में वे रेखाएं जहां दाब सम हो वे कहलाती हैं, तो इनको समदाब रेखाएं कहते हैं।
प्रमुख भौगोलिक यंत्र। सापेक्षिक आर्द्रता के मापन हेतु किस उपकरण का उपकरण का प्रयोग करते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस उपकरण का नाम है हाइग्रोमीटर। उच्च तापमान के मापन हेतु किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? Right answer pyrometer. आकाश के नीलेपन का मापन किस भौगोलिक यंत्र द्वारा किया जाता है? राइट आंसर है साइनोमीटर के द्वारा। विकिरण की तीव्रता के मापन हेतु किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो एक्टिनोमीटर का प्रयोग करते हैं। पवन की गति किस यंत्र से मापी जाती है? आंसर है सिस्मोग्राफ से। भूकंपीय तरंगों का मापन किस यंत्र से होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिस्मोग्राफ से किया जाता है ये। कैलोरीमीटर से क्या मापा जाता है? तो ऊष्मा की मात्रा मापी जाती है कैलोरीमीटर से। मानचित्र पर दूरियों को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो ओपीसोमीटर का प्रयोग किया जाता है दोस्तों मानचित्र पर दूरियों को मापने के लिए। बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाला यंत्र कहलाता है, तो इसको बोलते हैं नेफो नेफोस्कोप। क्या कहते हैं? नेफोस्कोप। वायु में अपेक्षित आर्द्रता मापने हेतु प्रयुक्त उपकरण है, तो ये है हाइग्रोग्राफ। सिस्मोग्राफ क्या रिकॉर्ड करता है? तो भूकंप की तीव्रता को रिकॉर्ड करता है सिस्मोग्राफ। रिएक्टर स्केल का प्रयोग किसके मापने में किया जाता है? आंसर है भूकंप के झटके। रिएक्टर स्केल की तीव्रता मापता है, रिएक्टर स्केल तीव्रता मापता है, तो ये भूकंप की तीव्रता मापता है।
दोस्तों आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।